वेल्कम तु दी चैनल आई आज आपको पराऊंगी क्लास 12 इंग्लिश की फ्लेमिंगो बुक का फर्स चैप्टर जिसके नाम है दे लास लेसन तो देखो कैसी सी बात है हमारी बुक का पहला चैप्टर और इसके नाम क्या है दिलास लेसन अब ऐसा क्यों है इसको कोई सिंपल साथ चैप्टर मत समझना बहुत ही रोमाच्फ चैप्टर है बहरत ही जादा बड़िया चैप्टर है क्योंकि पर पड़िया कही ना कही तो इसको पढ़के इमोशनल होगे कि यारיד कभी भी न एक काम को कल पढ़ने चालना चाहि spos जो चीज़ रहते थे पूरे की पूरी दुनिया के अंदर तो भाई यहां ना बात हो रही है फ्रांस की और पुरुशिया की तुम में से तो कुछ बच्चे होगे जिससे पुरुशिया पता भी नहीं होगा कौन सा है जिनको पता है तो हैट्स ओफ गई साची बात है क्योंकि हमने 10 में प जीत जाता और जब फ्रांसिय से फ्रांस की यह जीतता है तो फ्रांस की दो शहर जिन का नाम था allaharies in इनको जाके कहते हैं कि भाई आज के बाद तुम अपने स्कूलों के अंदर फ्रेंश लैंविज नहीं बोल पाऊगे आज के बाद से तुम अपनी स्कूल में मैं पढ़ाऊगे भी जर्मन बोलोगे भी जर्मन you will walk in जर्मन, talk in जर्मन, eat in जर्मन ऐसा ओर इनको देदे तो आप सोचो इस चैप्टर में क्या और है फ्रेंच लोगों से उनकी आइडेंटिटी चीन ले जाएगी उनको बोला जाएगा कि तुम अपनी मातर भाशा नहीं बोलोगे तो उस चीज का इफेक्ट क्या पढ़ा बच्चों के उपर जो रोज स्कूल जाकि अपनी लेंग्विज पढ़ते थे और क्या इफेक्ट पढ़ा उस टीचर के उपर जो रोज बच्चों को चालिस साल से स्कूल के अंदर फ्रेंच पढ़ाता था तो चलो चलते हैं अलसे डिस्ट्रिक्ट के बारे में जो आज खुद दो में बताएगा कि जब उसके साथ ऐसा हुआ जब फ्रांस के अंदर मना करा गया उसको कि तु फ्रेंच ही नहीं बोल पाएगा बेटा तो उसे कैसा लगा तो टू में करेक्टर्स है तो यह बैग्राउंड समझ वह गया यह बैग्राउंड से आद बहुतिसान चैप्टर तो चलो शुरू करते हैं अपनी स्टोरी को ठीक है लिखा किस ने आप यह चाप्टर यह काम मेरा नहीं बताने का यह काम आपका है बताओ जली से कॉमेंट सेक्शन में कि इस चाप्टर की राइटर कौन यह स्पेलिंग गलत हुई तो बहुत पिटा लिए मैं इसका मन करता हुई और गूम को उपने हो यह सडकों पर गूमता यह पढ़ाई नहीं करता तो भई क्या हो रहे है तो यह स्कूल जाने में लेत था इसलिए ड़ लग रहा है उपर से आज इसका टेस्ट प्रण फेस्कूल में पार्डिसिपल्स कहों आहां चेलिए तो फ्रेंच के पार्टिसिपल्स भाई साब ने लर्नी नी कर रखे थे आर्ट टेस्ट का तो इसे डल लग रहा था यार भाई आथ तो स्कूल में डाट पिटेगी डाट पिटेगी और उधर यह देखता है यह तो बहुत बढ़ी आसा मौसम हो रहा तो इसका मन करता बंक माल इसका क्या देखके बंक मांने का मन करता है कैता है यह क्या बढ़ी आ मौसम हो रहा है चडिया क्या चेह चहारी है और सैकिंड़ी पाता है क्या होता है यह पीछे देखता है एक सौमिल थी, सौमिल के होते हैं, जहापे लकडिया कटी है, तो लकडिया जहापे कटी हो, उसके पूझे खेत था, वहाँ पर पुरुषियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे थे, समझ जाओ भाई, प्रशियन पॉज भी चुके थे, इनके गाउं के अंदर, तो भाई, इस साब य भाई, यह ड्रिल कर रहे है, तो यार, क्या बंग माल लूँ क्या, माल लूँ, चला ही जाता हूँ, क्या करूँ, बड़ा कन्फ्यूस फिर सोचता है, अरे नहीं, नहीं, नहीं भाई, स्कूल दो जाना पड़ेगा, तो कहारा मैंने सब कुछ अपने सारे डिस्ट्राक्शन सब्सक्राइब लेकर फैका कोने मैं बाहर में जान दो, यहां पता चले वर्शन के पाथ चला जाँ, गोली ओली मार दे, मैं चलता हूँ, भाई, स्कूल अपने, तो यह अपने सारे डिस्ट्राक्शन को साइड लाइन करके, जिसे कई बार तुम करते हो, इंस्टा नहीं च गाउं के ताउन हॉल पे, अब ताउन हॉल क्या है बदनाम, बदनाम क्यों है यह ताउन हॉल, क्योंकि इस ताउन हॉल पे नोटेस बोट, और नोटेस बोट से आ रही है, कुछ सालों से, जब से यह वाड चल रहा है, इनका हर मनूस ख़बर, हर मनूस ख़बर, हर बैड न सब देख रहे थे फ्रांस का मन भी था रूखने का बट रूख नहीं सकता था क्यों कि ले टोड़ी थी तो यह भाग रहोता है कि चल भाई जो भी होगा देखा जाएगा तो इतने में ही एक अंकल इसको वाज लगाते हैं वह अंकल कौन थे उनका नाम है ब्लैक स्मित वॉच ब्लैक स्मित वॉचर मतलब क्या हुआ इतनी अंग्रेजी बता हो हिंदी में दी तो ब्लैक स्मित होते हैं लोहार ठीक है और वॉचर है उसका सर्ण नियम ठीक है तो लोहार था एक वह वहां खड़ावा तो वह जो है फ्रांस को वह पढ़ रहे थे वह नोटिस पढ़ रहे बताँगा इनको मेरा मजा की उड़ा रहे होंगे कर दो नजर अंदास कर देते हैं यह जल्ली अनिसकोल जाने उसकोल की इसकोल के बस्कूल में उसकोल के बाएं पर इसे की पास Nichi आ तो परीन करीं टूखें स्कूल के पास हम करें सैंसे नहीं पर as बोलते हैं स्कूल के अंदर तो भाया वो कहते हैं ऐसी आवाज होती है हमारे स्कूल के अंदर तीन आवाज बताता है ruling ruler की on the desk desk के खुलने और बंद होने की and lessons repeated in unison यानि के खटे जब अच्छे लेसे बोलते हैं ऐसी आवाज आ रही होती है आज था कोई अवाज ही थी ऐसा लग रहा था Sunday की morning Sunday की सुबा वाला स्कूल लग रहा था फिर यह खिड़की में से अपनी ना क्लास के अंदर जाग के देखता है तो कह रहा है मैंने दीखा मेरे जो सर है वह अपना ruler लेकर क्लास में खड़े वे थे और मेरा जो क्लास मेट था इसका दोस्तों को बैट के पढ़ाई कर रहा था मतलब क्लास रू हो चुकी थी और मेरा तो सौलब प्लैंडी चौपट हो गया क्लास के अंदर तुप चाप जाके मैं तो अपनी सीट पर बैट जाना है तो उमने भी बहुत बाले से बताओ कि अटेंडनेंट चल रही है पीछे से निकल लिए क्लास के अंदर ठीक है और जब कभी पकड़े चाते थी तो याद करो कि इती शरम आती थी फिर भी बस वाले दिखे की स्कूल तक आ अएख पचाथा कि अन्दर कहले कि अगया कि द्रही इंदर जाने में बर मैं चलास के अंदर जाते बहुत तो अभी क्लास चेली अचा को जब fullest सब्सक्राइब मार देंगे के रहा कुछ नहीं का सण नहीं को सर करें अरी फ्रांस पीटा आज आप लेट कैसे हो गए जली जल्दी अपनी सीट पे जाके बैठो हम तुमारे बिना च्राप्टर शुरू करने वाले थे मेरे को बड़ा हैरान हुआ पर मैंने कुछ का नहीं मैं चुप चाप अपनी बेंच पर जाके बैड़ गया अब जैसी बेंच पर जाके बैठा एक तो इसे शौक लगी गया था कि आज भाई है क्या हो गया हमारे सर को मुझे मुझे वाणने पीटनी की जगए यह मेरे को इतन क्या कपड़े पहन के आवेते हैं अपना ग्रीन कलर का बढ़िया सा कोट या तरख लो इसको बहुत इमोर्टन एक्जाम के लिए ग्रीन कलर का बढ़िया सा कोट फ्रिल्ड वाली शॉर्ट एक ब्लाक कोलर की सिल्ख कैब जो यह सिर्फ प्राइस पे और इंस्पेक्शन दे पेंते तो क्याता है बहने का यार कदनी क्या चले स्कोल में और वैसे ही फ्रांस को एक और बहुत बढ़ा सर्प्राइस मिलता है जैसे यह क्लास में पीछे की तरफ देखे और पीछी की तरफ देखे यह बोलता है यह विलिजर्स मेरी क्लास में क्या कर रही है समझ आज यह तो यह एकदम से देखता और यह पूछता है विया पूछना चाहता है कि वह यह पूछना चाहता है कि बड़ी क्या पीछ भाई पर रहाए च्बाट फर्शान हो जाता है देखें उसकी जो क्लास थी उसके बाड़ा सा क्लास्रों मुग उसके पीछ वाली डास रोस के अंदर जो गाओ वाली थे आखी बैठेवे थे कौन-कौन से गाओ वाले याद रख लो गाओ वालो का नाम टिप्स और टिप्स कर लो एक बैठा था बूरा खॉसर होसर होती है कास्ट ठीक है और उसने तीन पॉइंटेड वाली हैट पैंट रही है को आती होगी भाईया है इन फ्रे वीडियो को सुने क्योंकि मेरे तो दिमाग में प्रिंटेड अच्री अब तुमारे कर दूगी ठीक है तो यह थे वो जो हॉसर था ना उसका प्राइमर था प्राइमर क्यों जो बी कोई जैसी सब्जेक्ट होता है लैंग्वेज इस का होता है इंग्लिश हो गया फ्रेंच ह बनेगा वेटा एक्जाम में एक्स्ट्राइटल थंब्ड एटेज वोत कुछ बच्चे होते हैं जो बिक्कुल नी पढ़ते उन्हों को पता नहीं होता बुक्स ऐसी बैग में जब पड़ी रहती है तो वह बुक्स साइड में से मुड जाती है मतलब वह प्राइमर बहुत स स्टार्टलिंग रिवलीशन करते हैं स्टार्टलिंग रिवलीशन मतलब कोई ऐसी बात जो आप सुनो तो आपके पैरोतले जमीन किसाग जाए तो एम हमिल खड़ी होते हैं बताते हैं कि बच्चों आज ही आपका लास्ट लेसन है आज के बाद हमारे स्कूल में एलसे जो हमारे शहर हैं यहां पर फ्रेंट्स लागविज नहीं पढ़ाई जाएगी जर्मन्स ने कहा है कि कल से एक नए जर्मन टीचर रहेंगे और आपको जर्मन से खाई जाएगी और आप जर्मन बोलना सीखोगे तो तो टुड़े इस आर लास लेसन मैं चाहता हूं कि आप अरे यार यह क्या हुआ तो इस तरीके से मतलब जैसे आपको अनफॉटनेट बात सुनों तो यह मुह में से शब्द निकला दर्रेचिस यह लिखाता नूटिस वोट के पर वहां इसकी फ्रांस की बत्ती जिल जाती है तिमां कि कि अच्छा वाई साब यह नोटेस वोट पे पढ़ेंगे अरे बहुत टाइम है यह भी घर देंगे जब समय कोई चीज हमार से तुम पढ़ा ही छोड़ो कोई जब हमारे पास होते हैं हम उसकी वैल्यू नहीं लगती जब वहार से दूर चली जाती है ताब हमें उसकी बहुत याद आती है तो अब याद आती है तो मुझे फ्रेंश तो अच्छे से लिखनी पढ़नी नहीं आते मुझे तो अच्छे से लिखनी पढ़नी नहीं आते मुझे बहुत बुरा लगा कि मैंने पढ़ाई क्यों नहीं करी कैरा वो बुक्स जो मुझे कल तक लगती ती अरे यार मेरी बुक्स है मुझे अच्छी नह करता था यह क्या करन्टाइम विसके से करता था यह स्क्रोलिंग नहीं करता था इसके पास में की घूमेगा फिर एगा इसकी क्या टाइम पास होता था कह रहा है यार मैं क्यों चेडियां करता था मैं क्यों जो है सार रिवर के किनारे स्लाइड करने के लिए जाया करता था मैं क्यों अपना टाइम बेफाल्दू की चीजों में बरबात करता था क्यों मैंने अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया फिर ही अपने सर को देखता है और वहां सर को देखकर उसको वह फील होता है जो तुम्हें अपने फेरवेल वाले दिन पर फील होगा वह टीचर जब आ brakeने है अपने सर के पाऊंगे юऔर यह अच्छा नहीं आए अधा है वहल्य और आधा नहीं यी नहीं है और जिनको हम प्यार करते हैं उन जाङारी तो मिलना बाईंगे एम डिपयाय से तो हम एपने सर से कल से नहीं मिल पाओंगा यह चले जाएंगे तो मनीमन फरण बहुत तो इसे डिग्रेट होता है कि भाई साब मैंने पढ़ाई क्यों नहीं करी सो फ्रांस को अब बुरा लगता है कि मैं अमने सर से दूर हो जाऊंगा और फिर यह समझ जाते कि अच्छा यह जो आज विलिजर्स भी आए ना जो बहने बुड़ा लग रहे हैं इसका मतलब यह है कि भाई यह जो में हमारे सारी विलिजर्स आये हैं वो ना हमारे सर को रिस् स्कूल मना थोड़ी था पढ़ देते पहले आके वाट सबको बुड़े लोगों का भी यह हाल था उन्हें भी आज जाके बुरा लग रहा था और वो तो एम हैमिल सर को ओनर करने के लिए आये थे कि कल से तो वो उनके शेर में उनको पढ़ाने नहीं रहेंगे ठीक है तो य चला जाएगा मेरे हात में से लबता है तो तो फ्रांस के साथ हो चुका था तो सर बूला थे क्यों के लिए मुझे बहुत बुरा लगा मैंने एक वर्ड बोला और उसके बादी मैं फंबल कर गया मैं वह कुल चुप हो गया और मैं हूं मायूस हो खड़ा हो गया मेरा मन था कि काश ऐसा होता सर मुझे बाइवा के लिए पूछते और मैं फट पट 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 सारे के सारे पाटिसिपल सुरा थे ता काश ऐसा होता बट काश तहीं आता है कभी भी जो आपने मेहनत करिया वो ही दिखती है तो कह रहा मैं चुप हैसे फिर मायूस होगे खड़ा रग यूजुली तो सर पर टाइम करते हैं एक स्केल लगा देते हैं डाट देते क्योंकि इसकेल लेकि तो गुमते थे ना तो बट आज जो है व्यामल सर बिक्कुल नहीं नहीं आते कहते हैं फ्रांस बेटा परशाण मत हो यह सिर्फ तुम्हारी गलती है हम सारे फ्रेंच मैन हम अज कर लेंगे कुल रहें हमारे प्रेंच के सब यह हम सब आपने आज के काम को लहां को कपॉलेंगी अपरति और यह मत करनेहें वहां हम सबको अपने उपर जो है निराश होना से हम्सपित्प को अपनी गलती हैं तुमने नहीं हैं कि तुमने पड़ाई ने कर invent तो मारे पेरेंट्स की ह्लति हैं क्योंकि तुम्हारे पैरेंट्स तुम्हार को कभी मोटीवेट नहीं करते पढ़ने के लिए in fact वह तो तुमहें कहते ते कभी क्हें यह क्ल 계 तो हम सबकी गलती है आज दिन हमें देखना पड़ा है कि हम फ्रेंश लैंग्वेज को ही अच्छे से नहीं जाते हैं और हमसे हमारी भाशा चींग ले जाएगी और फिर वहां के फ्रेंश के लोगों के अपने जित्ते भी लोग सारे ग्लास में बैठे वे तो उनको बत बात यह सीख देके जा रहे थे वह वो कहते है कि जो फ्रेंश लैंग्वेज एक इस पे एक्वेशन आएका एक्वेशन में रख लो अग्वेज अग्वेज ए दुनिया की मोस्त लॉजिकल क्लियर और ब्यूटिफुल लैंग्वेज है तो इस लैंग्वेज को अपने साथ गार इनकी चीन लेंगे इनसे कहांके फ्रेंश में रहेंगे तो एम हमिल सीख देके जाते हैं अब तुम जेल में बांदो तुम जर्मन के कबजे में हो बड़ जब तक तुम अपनी भाशा को अपने दिल में रखोगे घर पे बोलते रहो प्रेक्टिस करते रहो जैसे भी तरीक अब उसके बाद जो है आगे की क्लास जो है उनकी शुरू होती है तो यह उनको समझाने के बार में अब उनकी क्लास शुरू होती है अब सबसे पहले उनकी होती है ग्रामर की क्लास ठीक है ग्रामर की क्लास जब स्टार्ट होती है तो फ्रांच कहता है आज मुझे सब समझ म तो सबस्के रहे हैं तो बहुत बच्छे से पड़ाएं से ऐसा लग रहे है कि शहारे है कि एक स्ट्रोक में हमें सब कुछ समझा दे लेक्स मतलब क्या एक बारी में सर के दिमांग में जितनी नौलिज की वह चारे हैं हम बच्चों को अज इसा ही पड़ा दे सर्ट वाज से पहले उसक선 की cél स्काधह जा से तेस्ट हुआ च्इरिज ग्रामर लेस्न या बताया रित करना से की आहross बच्छी सी राउंड वाली राय। राउंड वाली एल्सी प्रांस। यह उन उन ने कॉपी ओंपर भूदें को चोटे-पी जंडे लगने एंको पूरी क्लास में लगा सकते हैं बहुत प्रियोटिजम की फीलिंग उसके मन में आरखी ती उस समय केरा फिर हमने जब राइटिंग गणनी शुडू करी तो पेंड ड्रॉप साइलेंस हमारी क्लास में था हर कोई लास लेसन को ऐसे पढ़ रहा था कि वह सब कुछ आज ही सीख कर अपने घर जाए केरा जो कोई बात नहीं कर रहा था क्लास में बिल्कुल पिंडॉप साइलेंस अब इस पिंडॉप साइलेंस में फ्रांस को पर आवाज आती है कि जो पिजन जो कभूतर थे वह कुकू कर रहे ठीक है जैसे कभूतर करते तो यह बड़ा ना गुस्से में अपने मन में सोचता है विल इसे बुरा लग रहे है क्यों इसे इनका यह हक जो है वह चीन चुके है जर्मांस ठीक है तो भाई आव यह देखते हैं अपने एम हैमिल सर को बहुत परशान लग रहे थे बहुत दुखी लग रहे थे बहुत मायूस चैरा था इसने अपने सर को देख और इसे बहुत बु पूरी क्लास के सीन को अपने आखों में स्कैन कर ले पूरा का पूरा फोटो कैमरा तो नहीं था ना तो वह सब कुछ अपनी यादे बसा रहे थे अपने दिमाग में कि कल तो यहां से चले जाते फ्रांस हमें बदाते हैं कि सर्पत है इतने स्कूल के लिए कि 40 साल से यहां कुछ बदलानी इनकी लाइफ में बसक्या है हमारी क्लास्रूम का फणीचा थोड़ा पुड़ाना हो गया जो आके उने पेल लगाया था वालनट थोड़ा बढ़ा हो गया एक होपवाइन का प्लांटीन ने लगाया था वह बढ़ा हो गया बाकी सब सेम रहा हमारी सर की जि तो फ्रांस में देनल हो अगली क्लास थे मैं उत् arrests के लिए रहे ऩाथे हैं मेरा खुड़ाने के बाद में औरने शोड़े क्लासे ही हां वह जो चोटे बच्चें उनकी क्लास हुथी है वह जो चोटे बच्चे चैंट करते हैं वह जी स-चैट करते हैं और बच्चों कूत स में आसू आ रहे थे वह थे उन बच्चों के साथ वह गाते हैं तो पूरी क्लास का का कहन वह एसा Owitt Gaming मौख disfrut pileinen कभी रहा था और अंकल को वह बच्चों के साथ गाता वाद दिक कैंखिये हलका सा क्या होता है जो चर्च की बेल है उसमें जो है बेल बच जाती है ठीक है और जो है इतने में ही चर्च में प्रेयर होनी शुरू हो जाती है यानि कि अब उनकी क्लास का खतम होने का समय आ चुका था बेल बच जाती है उनकी क्लास खतम होने का समय आता है फ्रांस खिरकी से बार देखता है तो वो जो पूरा इंटर कर चुके थे इनके गाओ के अंदर और यह उसकी क्लास का इंड होने का समय आ चुका था अब जो है जब उसकी क्लास के इंड होने का समय आया तो जो है एम हैमिल सर फिर से अपनी जो है चेयर पे से खड़े होते हैं कुछ बूलने की कुशिश करते हैं क्या वो तो उनका जाने का समय था ना वो तो नहीं मेरेंगे बच्चों से कभी दुबारा नहीं फ्रेंच पड़ा पाएंगे तो ही ट्राइड बट वो कुछ कह नहीं पाते है इतने एमोशनल होते हैं कि जुबा कुछ बोली नहीं पा रहे होते हैं तो वो मुड़ जाते हैं और अपने पैंसे ब्लैक बोर्ड के उपर बड़ा बड़ा लिख देते हैं विव ला फ्रॉस इसका मतलब होता है लॉंग लिव फ्रांस और ऐसे ही पीछे मुड़े हुए ही ऐसा जेस्चर करते हैं अपने हाँ से कि इसका मतलब क्या हुआ कि क्लास अब खतम हो चुके है आप जा सकते हो अगर एक्जाम में पूता जाए क्या है महमिल सर बार में सबको बाइबाई करते हैं क्या सबसे गले लगके मिलते हैं क्या कुछ बात करते हैं नहीं वो सिर्फ पर सिर्व यहां पर अपने सारे classroom के बच्चों को विलेजर्स को मैसेज देते हैं कि लॉंग लिव फ्रांस इवन दो जर्मन आ गए प्रश्यंस आके तो में कब्जा कर रहे हैं तुम अपनी मैं खोदी तरी इंपोशनल हो जाती है इस चैप्टर को पढ़ाते हुए तो यह चैप्टर 12 क्लास में पहले दिन इसलिए पढ़ाया गया था जिससे आप भी सीख लो कि टाइम वेस्ना करो डेली पढ़ाई करो ओके तो यह चैप्टर तो हो गया कम्प्रीट अब आपकी क्ला आगे सारे चैप्टर सुन ले ना and be ready to score full marks in your exam तो मैं चलती हूँ बाबाई टेके ब्रेस ओफ लग अल्डे क्लास 12 स्टूदेंस मिलेंगे नेक्स वीडियो में So hi everyone, welcome to the channel, I am Sabrin Sahani and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Flamingo book का दूसरा chapter Lost Spring ये chapter पढ़के आप जानोगे उन बच्चों की कहानी जिनसे जिनका बच्चपन ही छिन जाता है पहले पढ़ेंगे एक दिल्ली वाले बच्चे की कहानी जिसका नाम है साहिब और फिर चलेंगे फिरोजाबाद और जानोग्याब मुकेश की कहानी जो काम करता है एक ग्लास बैंगल फैक्टरी के अंदर इस chapter को लिखा है अनीस जुंग ने जो हमारी author है और वो कैसे इंसान है उना society को देखती हैं समझती हैं बच्चों के थूँ वो जो है हमारी society को जानती है और आज तुमें society की असलियत पता चलेगी अभी आप class 12 में हो अभी आपको समझ में आएगा ये chapter पड़की कि हम जो है हमें कितना कुछ बिला है हमारे parents से हमारे parents ने हमें क्या कुछ provide नहीं करा है इतने सारे बच्चे हमार लेबर करना पड़ता है घर में पैसा कमाने के लिए तो उन बच्चों की कहानी आप जानोगे जानोगे तो बस दो बच्चों की कहानी बट पूरी society की reality पता चलेगी आपको यहां से ठीक है तो चलो पड़ते हैं सबसे पहले चलते हम दिल्ली दिल्ली से border पे लगता है सीमा पूरी बट है उससे को सदूर अगर आप development के वाइस देखो तो सीमा पूरी में जो बच्चे रहते हैं आज आप उनकी कहानी जानोगे वहीं के एक बच्चे की कहानी जानोगे जिसका नाम है साहिब तो सबसे पहले बात होती है कि हमारी जो ऑथर है उनका नाम अनीज जोंग है तो वो देखती है कि यह जो सीमा पूरी के बच्चे है काफी सारे वो हमारी सोसाइटी में नेबरूट में सुबा सुबा आ जाते हैं ठीक है और क्या आते हैं अपने पीछे जो है कंधे पे वैसे ही यह बच्चे खजाने की तरह कुड़े को बीनते हैं उन्हें ऐसा लगता है कि आज पता नहीं किया मिल जाएगा क्या पता कोई सिक्का मिल जाए चांदी का सुने का या दसका या एक का या कोई टौई मिल जाए यह बहुत कीृरॉसिटी से गार्भीर्स को बीनते तो एक दिन ऐसी ही एक बच्चे के पास जाती है और वो बच्चे को जाके बूस्ती है कि बेटा तुम यह सब क्यों करते हो वह कहता है कि मेरे पास कुछ बन वाया ही नहीं अगर बनवा दें तो मैं चला जाता अब यहां पर वह कॉन है वह है वह कर दो कि लिए है उसके लिए को अदा में नवाया भी लगता है तो हो बैटा इसको बुरा भी लगता है बेटा मैंने इसको क्या बुलने मैंने बच्चे को जूटी उमीद दे दिये बट वह बच्चा इतना खुश हो जाता तो उसके आउखों में चमक आजाती है एक रे-off हो पाजाती है हाँ मैं तो इस बात से आप यह समझो वह कूड़े को भी किरॉसिटी से बीनता था बट यह का आप मेरे हो और किरूटो वह करना चाहता था बहुत कुछ करना चाहता था वह स्कूल जाए वह फड़े लिखे तो ऑथर की बाट पर बड़ा खुश हो था है हाम मैंडम में तो आप की स्कूल में आऊंगा फिर कुछ दिन बीच जाते ह। हमारी कए एक दिन यह बच्चा दोबारा मेरे पास आता है और आके मुझसे पूछता है मैम मैम आपका स्कूल रेडी हो गया क्या तो वो कहती है उस समय मुझे बहुत बुरा लगा कि यार मैंने इस बच्चे के जूटी उमीद की आशा जो है उमीद की किरन जो है मन में बुरा लगता है कि मैंने इस बच्चे को एक जूटा वादा कर दिया फिर वो सूशती है रही कुछ नई बात थोड़ी है इस बच्चे के लिए हर साल हर दिन हर महीने इसके साथ जूटे वादे होते रहते और इनको किये गए वादे कभी कोई नभाता नहीं है ठीक है फिर वो जो है इन बच्चों के से ना उनका इंट्रस्ट बिल्ड होता रहता है इन बच्चों की लाइफ में उनका ठीक है जब उसको जो है डेली उनको वो देखती रहती है देखती रहती है तो एक दिन वो इस बच्चे के पास जाती है साहिब के पास और उससे पूसती है बेटा तुमारा नाम क्या है ठीक है नाम क्या है तो अभी तक मैं तुम्हें साहिब बता रही है उसका नाम भी नहीं पता था भी भी अपनी लाइफ में अफॉर्ड नेकर राजा वाला लाइफस्टाइल क्या गाइस इसके पास तो भाई बेसिक नेसेसिटीज बेनी है पैर में चब पल भी नहीं है तो यह सोच्ति अगर इस बच्चे को पता चल जाए कि इसका नाम का मतलब क्या है तो इसको तो मतलब यकीन ही नहीं होगा कि अच्छा मेरे नाम का यह मतलब है कि मैं दुनिया का राजाओं मुझे एहशो अराम की जिन की जीनी चाहिए और कहा यह बच्चा सुबह से लेके दुपहर तक कूडा बीनता है नंगे पैर और अपने ममी पापा की हेल्प कराता है कि कुछ कूडा य हमारे इस बच्चे की लाइफ जिसका नाम है साहिब अब एक दिन और वो देखती है कि यह बहुत नूटिस करती हो इन बच्चों को सुबह सुबह ना जिसे चिडियां आती हैं दुपहर में चली जाती है यह चिडियां की तरह भर के आते हैं यह बच्चे सारे भागते वे आप समझ जो यह पौवर्टी शो कर रहा है कि इन बच्चों पे इतना पैसा भी निया इनके माबाप पे इनके पैरेंट्स पे की इने जो है चपल जूते दिला पाए कि गर्मी में इनके पैस सर डाए होंगे जमेन पे रखके बट वो इतना भी अफॉर्ड नहीं कर पा रह से बिस्केश भी नहीं है तो मैं पहने नहीं हो यानि कि उससे खरीद रखी होगी घर पर रखिया उतारी नहीं उपर वाली शेल्स से या कभी बजार से ही नहीं पाता हूं तो दूसरा बच्चा कहता है आंटी यह तो ले भी आएंगी ना इसकी मामी जूते यह चपल इसके तो यहां वो बता रही है कि यह बिचारे बच्चों का एक जूता खरीद नावी पैर में चपल होना भी इनके लिए सपने से कम नहीं था यह ड्रीम करते हैं कि इन्हें मिल जा एक जूता और यह सब सोस्ते-सोस्ते वह हमें दिखा रही है हमारी कंच्छी के उन बच्चों का जो है कैसी स्टेट ऑफ पवर्टी में वो अभी भी रह रही है तो फिर उन्हें याद आता है कि पुराने जमाने में अपनी एक बात हमाई से किस्सा वो शेयर करते हैं मैं उदीपी नाम की एक जगा है वहां पर एक लड़का रहा करता था उसने मुझे बताया कि जब वो है घर ना तो उसके पापा जो है मंदिर में पुजारी थे और जब ही स्कूल जाता था था तो मंदिर में जो है भगोन जी से प्रे करता था था कि अब में फिर से इक दिन उधान गई ती वह हुए उसी मंदिर में गई तो बहाँ पुझारी चेंज हो चूके थे और मैं देखती हूँ कि वहाँ मंदर के पीछे जगा था पर फॉझारी का घर था मैं वहाँ गई वहाँ प्लास्टिक के चेयर रखी भी थी यह फोल्डिंग रखी भी थी मैं नहीं वाले पुझारी का बीटा था वो बैक टांग के स्कूल ऑ पहने के बैग लाके फोल्डिंग पर देता है और तम मैंने देखा कि भाई इसके पैर में तो जो जूते जरूर है तो वो जो पुजारी का बच्चा था वो कहते हैं आज उनके पैर में तो जूते आ गए हैं बट यहां हमारी अभी भी इंडिया में इतनी पोवर्टी है कि ब जूते इसलिए नहीं पहनते यह तो हमारा ट्रेडिशन है बट यह एक्स्ट्रीम पोवर्टी को बस छुपाने का एक तरीका है उन पर अफॉर्ड ही नहीं कर सकते वो जूते इसलिए वो पहन ही नहीं पाते है तो अब इतना जब उनका इंड्रस्ट बिल्द हो गया था इन इसलिए और यहां यह सीमापुरी यह सीमापुरी को देखो यह तो कुसो दूर है हमारे दिली की डेवलप्मेंट से वह जाती है वह पर कहीं बहुत तंग गलियां थी वह गलियों में कूडे के डेल लगे वे ते भरा पड़ा था वह कूडे से ना ही कोई नालिया बनी वी दी ना ही सीवेज का सिस्टम था ना ही जो है वह घर भो दीखती तो गरे लोग अतनी मेहनत करते हैं तो दिन लात तक उड़ा बींते मेहनब तो करते हैं ना बट गोंटे कि चद भी नीती पंदी लगा के वो लोग अपना गुजारा कर रहे थे एक एक घर में इतने इतने लोग रहे रहे थे और फाउल स्मयल आ रही दी बहुत ज़ादा उन गलियों के अंदर से तो वो जाती है उस गली के अंदर और उन लोगों से बाठ करती है वो लोग कौन है जो सीमापुरी में रहने वाले लोग बांगलादेश से आई वे रेफ्यूजी है जो बांगलादेश वार के समय पे 1971 में जब वार हुआ था भी मूवी भी आई है सैम भादूर आप उसको जरूर देखना जब भी आपको टाइम मिल आपको हमारी हिस्ट्री के बारे में बहु तब से रह रहे हैं 1970 से आज तक ही लोग यहां पे रह रह रहे हैं इनके पास रहने का यहां पे पर्मिट नहीं है ठीक है इनके पास जो है यहां पर जो है कोई भी अपने यह जोपर पटिया बना के यहां पर रह रहे हैं तो वहां पर वह कैसे रह पा रहे हैं वो कैसे इनक जाके उनको वोट डाल के आपाते हैं, तो इस तरीके से हैं सीमापुरी की फैमिली जह रहे हैं, तो वो एक आउटी से वहां पे लीजी होती है, उससे जाके पूस्ती हैं, कि आप यहां क्यों रह रहे हो, आप का तो ढगा अजना सुन्दर था, क्या बढ़िया खेट यहां तो हमें एक वक्की रोटी भी हम नहीं कमा पाते थे, हम उन फील्स में रहे के क्या करें, जो हमें कमाई नहीं देती थी, हम यहां सीमापुरी में इसलिए रहे हैं, क्योंकि हमारे लिए हमारा फूड जादा इंपॉर्टन है, फूड इस मोर इंपॉर्टन देन हम जहां जाते हैं, हमें जहां कुड़ा मिले, जहां कुड़ा बेच के हम पैसा काम आपाए, वहां हम अपनी जोपड़े डाल देते हैं, वहां हम रहना शुरू कर देते हैं, हमारे लिए फूड इस मोर इंपॉर्टन देन आइडेंटिटी, तो वह आंटी उनको यह बताती करी होते हैं, गैसे चक्छाया बताः है, लोग मिला सबस्क्राइज तो र्जी मिले जायाँ तो यह बत्यों के लिए का यह पुड़ाने हैं, आज दो नुम सक्कित के जर्kenा हgorँते क्रिए उनके ख़गार, दूपैरेंंने, भूश उरभिध, उनके आगे अगे रोज़ान बट रियालिटी क्या है कि वो कभी इस सिस्टम से भार ही नहीं आ पा रहे हैं पीडी दर पीडी अपकल को साहिब की भी बच्चे होंगे सब इसी चीज में जो है इनके यहीं चल रहे हैं सब यह गार्वेज बीनने वाले जो है काम को ही करते जा रहे हैं कोई भी इनकी आपे मदद नहीं आगे बढ़ाते हैं चाप्टर को अब एक दिन बीच जाते काफी दिन बीच जाते सड़िया शुरू हो जाती है लगबाग आप मान लो वो जा रही हो ते टैनिस ग्राउंड के पास तर वहां घड़ा होता है साहिब तो वो साहिब से जाकि प पर्ल में जूते पर्ल में रखें और पहले तो नहीं होते ते खाप के शेद टरखा था एक जूटा जा तो कि आपता किसी बच्चे नहीं अमीर के बच्चे ने भी बहुत चोड़ा ठीश रेंव कर इसको में अच्छा लगता है और यहां पे को को अंदर जाने तो जूले खेलता हूं जूलों पर जूल लेता हूं जाके दर घूम लेता हूं तो उस बच्चे का कौन से गेम इंट्रेस्ट आ रहा है टेनिस के अंदर जो से अगर सीखना है उसे तो बहुत पैसे की जवट लगीगी और बहुत जादा जो है उसको समलोग व है और आज साहिब के पास जो है ऊसके कूरी का थेला नहीं था आज साहिब के कंधे पे था एक दूद का कनस्टर जो यह बड़े-बड़े कनस्टर होते हैं जिसके अंदर मिल्क स्टोर करा जाता है है वह कर साहिव आ रहा था साहिब की शकल अगर अगर वो मैं ने जब बटाज साहिब का मुह बहुत ज्यादा उनको सैड लगता है तो जाकी पूस्ते बेटा क्या कर रहे हैं तो उनको बताते हैं वहां गली के आगे में दुकान है मिल्क बूट जो है मैं वहां पर काम करता हूं और मुझे काम करने के 800 रुपे मिलते हैं महीने के तीन वक्त का खा है और अब साहिब के आँखों में से वह चमक चली गई थी अब वह सच्छे में लॉड ऑफ यूनिवर्स नहीं रहा था वह जो कुड़े का थैला था वह उसका था वह उसका अपना था बट यह जो कैनिस्टर है यह दूदवाल अंकल का है जिनकी जो वह दुकान है गली के क चुका था आज उसे चाइल लेबर बनना पड़ा अपने पेरेंट्स की मदद करने के लिए घर का खर्चा चलाने के लिए तो यहां पर पार्ट वन होता है खतम अब हम जानेगे जो है हमने मुकेश भाई की कहानी जानने के लिए हमार को जो मुकेश बच्चा है उसकी कहान बहुत फीमस है बेंगल्स बनाने के लिए चूडीयों यह वह बनाने के लिए थे रोजाबाद बहुत फेमस है काज दीखने में बहुत सुंधर और अलग अलग रंगों की बटν हमारे लिए בंग्रेश करने कि लिए पता नहीं कितने चोटे-चोटे मासूंद बच्चे उ बहुत जल्दी वो अंधिये हो जाते हैं और जो है बहुत सारे लोग जो है अपनी जिन्दकी अपनी हेल्थ अपनी लाइफ खराब कर रहे हैं उन फैक्टरीज के अंदर जो है काच की चूडिया बना के तो उनी फैक्टरीज में काम करने वाला एक बचा है मुकेश तो जैसे बच्चे से बात करती है और इस बच्चे का नाम है मुकेश तो यह मुकेश है यह उससे पूस्तिया बेटा तुम मड़े हो क्या करना चाहते हो तो मुकेश कहता है I want to drive a car तो मुकेश वैसे तो बैंगल मिकिंग फैक्टरी में काम यह भी करता है बट इसका सपना क्या है यह लिए अ की चलानी तो मुझे तो गाड़ी क्या करो मुझे मुछे ना मुझे मोडर कार मेकानिक बनने है आर मुझे ग podéis देखने इनके बत इसे डिन कहता है हम को से माइन कहीं है शुरुआत में बड़ी इसको फिर ये पूरा जानने की कोशिश करते कि अच्छा इस बच्चे में तो है फिर भी कि ये सोच रहाए कि हां भाई मोटर कार मेकानिक बनेगा बट ये काम करता है ये काम करता है फिर उसा बाद की ग्लास बैंगल फैक्टरीज में 20,000 से जादा से बच्चे यां फैक्टरिओं में काम करें ऋब कहते गवर्मेंन्ट ने एक्ट बना दिया है हमारे को सब्सक्राइब के तुम जो है जो है बच्क पूरा मा minder पास पूरा मां पास राइट है कि बच्चों को यह फैक्टरी के अंदर फैक्टरी कैसे होती है उन्धिर काच पेगल रहा होता है जापे तो उससे क्यों बच्चों की आँखों पर बहुत बुरा इसार पड़ता है बिल्कुल अंधीरे में इतनी तेज आग जलती है और उस आग में यह काच पेगालते हैं कई लोग जो है उस आग की रोशनी से जो है अंधीरे के अंदर बच्चे व चलो हो नहीं पा रहा थे को नहीं यह है तो मुकेश के साथ तो बह صुने के साथ घर जाती है बहुत सारे यहाँ ब engagements की तरा ही है अग jaar आखे छो है नымकिकिश घर जाती है इनसारह कर तो आब किसा जाती है मेरा उस COP Ariya में घर Q такую में टन्ट यह पुछ नहीं था बिल्कुल टूटा वा जो पर पटी जैसा घर था उस बैचारे का और उसका जो दोर था वह भी आदा टूटा वा था लाट मारके मुगेश उस गर को बैंक करता है अपने अपने बंकर करता गरके वह लोहे का दर्वास था वह खुल जाता है और सब पहु वो हसती है उनको देकर उस धुए में से तो वो इमाजन करती है यार यह कितनी छोटी सी बच्ची है और अभी इसके उपर किती बड़ी जिम्मेवारी आ चुके यह अपने फैमली की बहु बन चुकी है ठीक है खाना पूसब लोगों का घर का मुकेश हो गया मुकेश के पाप और भाईया भी घर के अंदर आ जाते हैं तो वो जो बच्ची जो खाना बना रही थी वो क्या करती है वो दिवार से थोड़ी पीछे से होगे अपने सर पर घूगट डाल लेती है एस पर ट्रेडिशन की घर के बड़े लोगों के सामने घूगट में रहना है और फिर मुके नहीं निकल सकते हैं कैरी मैंने अपने हस्बेंट को भी देखा है उनकी आखों की रौशनी चली गई थी हैं फैक्ट्रियों में काम कर करके और वो अंधे हो गया आज तो रहे भी नहीं है वो मर चुके हैं और मुकेश के पापा उन्होंने बहुत मेहनत करी अपनी लाइफ परवर्टी में रहने को अपना डेस्टिनी को करम होंगे हमारी अपने किस्मत ही है कि हम यहां काम करते रहेंगे तो फिरोजबार में हर गर में सुंदर-सुंदर जो है काच की जो चूडियों रखी होती है वह फिर बड़े-बड़े शहरों में जाती है और ठेलों पर रख आगनी लाइफ खराब कर रही है. ग्लास बैंगल फैक्क्री एंदर. फिर वो वो केश के जाती है. तो एक बच्ची के घर पहुँच जाती है. ये बच्ची क्या है? वो दिखती है इस बच्ची को. वैसे सी बच्ची ए वो पिंग कलर के उसने ड्रेस पहन रखी थी फेड़ेट उस बच्ची का नाम है सवीता अब इतनी चोटी सी प्यारी सी बच्ची थी यह बट यह क्या कर रही थी इसके हाथ चल रहे थे मशीन जैसे और मशीनी हाथों से वह अपने क्या बना रही थी वह क उनके पास जाती है और उनसे पूछती है हमारी वाथर जो है कि आप जो है कि क्या रहे हो यह सब पूछती है तो वो लेडी उनको बताती है कि एक वक्त की रोटी पेट भर के हमने आज तक नहीं घाई है यानि कि वह इतनी जिंदगी से काम करें यह बैंकल्स पनाने का बट जाती है यानि कि उनके यहां पे घर होना एक प्रॉपर घर होना जिसमें जो है जोपडी ही क्यों ना हूं वह बहुत बड़ी अकम्प्लिश्मेंट थी उन लोगों के लिए तो वह बच्ची जैसे और भी बहुत सारे बच्चे वां फिरोजाबाद में हर समय जो है अपना बच्पन खराब कर रहे हैं ग्लास बैंगल्स बना कर ठीक है अब इतना परशान हो जाती है इन बच्चों को देखकर उस औरत की बात सुनकर कि भाई देखो इन्हों ने तो आस्तर पीड़ भर के खाना भी नहीं घाया है तो वह जाती है कुसी यंग लोगों के पास जवाब देते हैं कि हम चाहेंगे भी ना अगर कुछ प्रोटेस्ट करना तो पुलिस वाले जो है हमारे को ही लीगल कहके हमें जेल में डाल देंगे यहां जो है फिरूजा बाद में विश्य सर्कल मतलब क्या होता है यानि कि पूरा ना एक जाल बिशा रखा इन लोगों के साहुकार्स जो हो गए मिडल में जो हो गए पुलिस में भी कहीं ना कहीं सबने मिलकर इन पॉलिटिशिंस ने इनको इस करॉप्टिट सिस्टम में बांध रखा है तो अगर बच्चे प्रोटेस्ट करते भी हैं यहां के बड़े बच्चे 20 सार वाले 22 सार वाले तो उनका प पूपीडियां जो है यहां पे अपना पूरी के पूरी लाइफ जो है खराब कर रही है अब फाइनली हमारी ऑथर जो है अपने घर पहुच जाती है और घर बैटके वह सोचती है इन बच्चों के बारे में कि यह जो बच्चे है एक था साहिप साहिप की लाइफ के साथ क् उसको अपनी फैमिली से क्या मिला कुड़ा बिनने की आठ उसने वही करी और फाइनली गिवाप कर दिया अपनी सारे ड्रीम को और वहीं पर जो यह मुकेश है मुकेश ने अभी अपना जो है ड्रीम नहीं छोड़ा था वह वापसी पर जाते मुकेश से फिरोजाबाद से वा आया है हमें इसे ही फॉल्य करना होगा बट मुकेश कुछ हटके था मुकेश कहता है नहीं मैं यहां काम नहीं करूंगा बड़े होगे मैं तो मोटर कार मेकैनिक बनुगा तो अनीज उसको कहती है बेटा वह तो बहुत दूर है गराज जहां पर सीखना चाहते हो तुम कैसे जाओगे तो इतना जादा मोटिवेटेड था मुकेश कहता है मैं चल के चला जाओंगा पैदल तो वो जो है समझ जाती है कि इस बच्चे ने अभी अपना इरादा नहीं बदला है यह बच्चा तो अच्छा खासा अपना ड्रीम बना के बैठा है कि मेकैनिक बनेगा बट क गाड़ी ही चलानी गाड़ी सही करने है और हां कभी-कभी फिरोजवान में उपर से भी प्लेन चले जाते हैं तो चलो प्रे करते हैं कि मुकेश का सपना सच हो जाया और मुकेश इस चीच से बाहर निकलके आप आए और विद इस यह चाप्टर आपका कम्प्लीट होता है इतना इमोशनल चाप्टर है जहां अपने दो बच्चों के बारे में पढ़ा जो एक बच्चा है वो तो चाइड लेबर बनी चुका है दूसरा भी चाइड लेबर है और जो अपने इस सिस्टम से बाहर आना चाता है तो लेट्स मीट इन नेक्स वीडियो आप पढ़ेंग हेलो एबरिवान वेलकम तुमाय चैनल आई एम सिम्रत सहानी तो आज हम पढ़ेंगे दीप वाटा फ्लेमिंगो का तीसरा चैप्टर बहुत ही मज़ेदार बहुत ही बढ़िया और रोमांचक चैप्टर इस चैप्टर में हम एक बच्चे के डर की कहानी पढ़ेंगे जिसक जब डगलेस जी छोटे बच्चे थे मानलो तुम होंगे 10 या 11 साल के तब यह चाहते हैं कि यार ना मेरा तो ना स्विंग सीखने का मन है और यह स्विंग सीखने के लिए स्विंग पूल पे जाते हैं और वहीं मरते मरते बच्चते हैं तब से इनकी लाइफ में पानी को ल हड़ने कालने के लिए training लेते हैं और डर को एकदम खलास कर देते हैं बिना Mountain upa ही तो आज आप इस चैप्टर में जानोगे की कैसे डगलस जी ने बिना Mountain upa डर के आगे जीत पाई थी और कैसे पाई थी वो जीत उन्होंने अपनी कोशिश करके ट्रेनर से ट्रेनिंग लेके और जो है मेहनत करके तो चलो उस पड़ते हैं चैप्टर को डगलस के बचपन से लेके उनके बड़े होने तक पानी केट फियर को बंद करने तक टूटा क्या है डंगने डिले बचने में एैंस मेंने सीखता हुं सुखर ऑर में यांडि ज्न ग्मरीवर के नहीं जाओं से नौइकन म केटे बटक है आं आने गर नहीं हो तुम घर पे डूब जाओंगे बहुत लोग मठ चुके तो यह खिमारी में आसपास तो मैं भटकने की भी नहीं सोच सकता ममी ने डेडलाइन दे रखिया नहीं जाना ममी ने इन बॉर्णिंग दे रखिया नहीं जाना तो मैं कहां सीखू तो इन्हों ने चलो मैं YMCA वालों के हाँ अपना एड्मिशन कराया थे यह और कहते हैं मेरे जाने का मन इसलिए भी करा क्योंकि YMCA नहीं है यह जो पूल है शैलो एंड पे बिल्कुल ही कम जादा डीप है यानि कि बहुत घहरा नहीं पूल की घहराई होती है तो कहते है शैलो एंड पे त शैने में मढने वाला नहीं हूँ चल जाएगा तो गए तो गए में निकर पेनी हूई थी पैर मेरे दिख रहे थे पूरी टांग दिख पतली पतली स्किली मुझे शारम आड़ा मैं पिर मैंने का शरम वरम जाए भार में मुझे सीखनी है तो आज की शरम का क्या लिए मैं वहां पे गया साब लड़के मुझे सुमिंग कर रहे हैं और मैंने सुमिंग पूल को देखा तो के रिखाए दर लग गया अब वह डर की लगा दस जारा साल में एक मेरे साथ प्रॉब्लम हो गई थी एक किस्ता हुआ था मेरे साथ में बच्छपन में क्या हुआ था जब मैं चोटा था घ्र चार साल का था मेरे पापा मुझे लगए गए थे कैलिफॉनिया की बीच पे और कैलिफॉनिया की बीच पे हमने कर आदे सारी सर्फिंग अब वह सर्फिंग बोड पर पापा पीछे ते मैं पापा के आँगे था एक लहराई एक वेव आई उसने मुझे सेखता हूं तो चब मैं वायम से तो थोड़ासा मुझे डर तो लगा था बट मैंने का कोई बात नी यह भी तो सुपी हूं करे हैं मैं भी कर लूँगा करें इन लटको कौपी कर ना शुरू कर दें befaisं बिल्कूل इनके जैसे बहुत बड़ा misadventure ऊसी दिन धोका हो गया मेरे साथ जब मैंने swimming पूल हम एक बहुत बुरी चीज हुई जिसमें मरते मरते बचा क्या होता है एक दिन में यहां पहुचा फ I am diez ए पर तो देखन Technology आया गी कोई नहीं नहीं जल्दी पहुँची दॉसे सुबा शुभा शुब आप Calling फड़ा होता है यह जब दो कोई पूल पर कोई था इस फोला मैसे देखने बहें and तुमने देखा तो उसका फ्लोर भी देखता है पानी जब स्टेल होता है बिल्कुल के वो ताही दिख रही मुझे पूल के नीचे लगी वी इतनी गहरा ही मुझे दिख रही मैं डरिया मैं अभी नी जाओंगा मैं तीन चाल लड़के और आ जाएंगा उसके बार मैं पूल मे पे मैं कोने में यहां बैड़ किया पूल पे और इतने में ही एक लड़का आया बुली हट्टा गट्टा नौजवान मस्कूलर एक तम 18 साल का होगा जियान जैसा जिसे लोगों को तंग करने में वजाता है बुली उसने मुझे यह उठा लिया मुझे पता ही नहीं चला मैं पतलु तुझे पतलु उसने फैक दिया पूल के अंदर मैं यू गिर ता पड़ता है पूल में जो है लैंड कर दा भी तो तो चेह मैं बहुत डर रा था मतलब कि बेश पीच में प्या था नौव फीट गह रहे है पूल के अंदर तो के में सिटिंग पोजेशन में लैंड क कि युझा इवाई यह गिरते वही चाया मैं फिर भादर में सबस्तों प्लान मने यह 9 CIA तो मैं जैसी भी पूल के ऀंचाए पूल की भौटम पे जाऊंगा है वेसी ही मैं एक जंप हरूं fellows और जैसे वह कि फूर भाद जुँगण 2017 तरह और भाढ़ने का लाओंगा क्या हुआ तो प्यारे पर ऐसा कुछ हुआ नहीं मैं नीचे तरह नौ फिट गहरा पूल मुझे नभे फिट लग रहा था और मैं इतनी मुश्किल से नीचे नीचे डूपता डूपता नीचे आया जैसे मैं डूबा बिलकुल पूल के नीचे नहीं पा रहा था करे में दिल की धड़कनी बहुत तेज हो गई मैं सास नहीं ले पा रहा था चिला नहीं पा रहा था डर इतना महसूस हो रहा था बट फिर भी मेरा दिमाग चल रहा था मैंने सोचा कि भाई मैं तो कूद दूंगा मेरे को एक जंप माननी है करे मैंने तो दीरे दीरे ऐसा हुआ, मेरे हाथ पेर पानी से बाहर आने लगा, यानि कि ये फ्लोट करके उपर आए, और मेरी आखे और मुझ थोड़ा सा पानी से बाहर आया, और मैं रोप, जो आसपास में कोई रोप हो, जिसको पकड़के मैं बज्जा हूँ, मैं वो सब ढूणने लगा कि मैं पकड़ूबर, यानि कुछ मेरे हाथ में नहीं आया, और धीरे दीरे मुझे अपनी लेक्स जो मेरी टांगे थी, वो पैरलाइस महसूस होने लगे, ऐसा ल पूल के अंदर डूपता हूं, दूसरी बारी क्यों भई, क्योंकि पहली बारी तब डूब है थे, जब उसने बुली ने फेका था, अब ये दूसरी बारी डूब रहे थे, पूल में, कहरे, अब मैं जब डूब रहा था, तो मुझे और जादा ड़ लगा पिछली बारी से मेरे को इतनी हार्ट में, लंग्स में, हर जगा दर दो रही थी, क्योंकि बारी में पानी भर रहा था, ऐसा मुझे लगा, जैसे कि मैं मनने ही वाला हूं, और सिर्फ और से मुझे ये लग रहा था, मेरी दिल की धढ़करे मेरे कानों तक सुनाई हो रही थी, वह ये था कि ह मैं ही मैं जिन्ना हूं, वरना मुझे लग रहा था मैं मनने वाला हूं, उस दर में, उस तकलीफ में मेरे को दिमाग में मेरी वह स्ट्राटेजी क्लिप करती है, कि नहीं, डगलास हार्वंत मानना, तो मैं अब नीचे उतरते ही, एक जम्प मारनी है, कहारे मैं दीरे दीरे पूल के बॉटम पे गया, मैंने फिर से जम्प मारी बहुत मुश्किल से अपनी सारी स्ट्रेंथ गैदर करके, बट अब कोई डिफरेंस नहीं हुआ, मैंने जो सोचा था, वैसा कुछ नहीं हुआ, मैं फिर से हाथ पर चलाता हूं, और सड़नली कहते हैं, मैं फिर से हाँ, मैं पानी से भार आना शुरू होता हूं, तो सेकंड टाइम दो है डगलस, पानी से भार आते हैं, कहरें बट अपकी बार भी सेम वही होता है, मैं पानी से मेरी नाख तो भार आ जाती हैं, बट पूरी बॉड़ी पानी से भार नहीं आ पाती है, अब मैं तीसरी बार पूल म में गिरते हैं गाइस तो इस समय पे कहरें मेरी हालत हो चुछ गीती खराब दीरे दीरे जितना मुझे effort मैं करने की सोच रहा था jump मारूंगा वो सब मैं बंद कर देता हूं और suddenly कहरें मुझे नीग आने लगती है मुझे ऐसा लगने लगता है कि यार कोई effort करने की जरूरत ही नहीं है कुछ मत करो कहरें मेरे को यलो गजर का पानी नहीं दिख रहा था मेरी आखों के सामने अंधेरा आ रहा था यानि कि अब गारिस वो बेहोश होने वाले थे कहरें मुझे इतना peaceful लगना रहा थे क्या जरूरत है जंप मानने की सो जाओ ममी के पास जैसे सो आराम से वैसे सो जाओ और यह वो बेहोश हो रहते पानी के अंदर कहरें आब next चीज मुझे यही याद है कि वानी कि वो पानी में बेहोश हो गया भाई मर जाते डगलस जी ब क्या बच्चा मर जाता भी तो उसने का मुझे लगा मैं तो मजाग कर रहा था बस के रहें फिर मैं कुछ देर वहीं पे रहा आएम सी है मैं लॉकल रूम में रहा और फिर मैं घर आगया डगलस के रहें मुझे बहुत डर लगता रहा दो तीन दिन तक तो मैं भूली नहीं की पारा था मेरे साथ क्या हुआ मुझे घृतनों में बहुत ही ङभणाव में बला धाता स inhale भी आपन से पने मंहें और और बता हो गया मन मिं तो क्या में पारात कि थे का मुझे अब क्या मुझे पाता चला कैस Het कि वाटर कि वार्टर बी से हैं यह बहुत ना ऐसे परस right? man करके माउंटेन पर जाते हैं अच्छा लगता है यार थक जाएंगे इतना कौन चलेगा उन्हें मज़ा आता है अब यह डगलस जी का इंटरस्ट था कि यह अमेरिका में अलग-अलग वो है पहाड है उन पहाडों के पास में रिवर भैती है यह चाहते थे किसी रिवर में जा पास घाता हूं तो आठाहने लिखने आपनी कि क्यों नहीं आएंगा बहुता हूं इंग इन यह विससे पयूंगा में मेरे सारी दोस्त में घूमते हैं उने जाते हैं लाइख पे जाते हैं अपन्य नहीं क्यूं और गृण से मैं अपनी दोस्ती अपनी फ्रेंड्शिप अपनी लाइफ एक्सपीरिंसे खराब कर दूं तर के बैट जाओं पानी के डर से नहीं मैं लेगा कुछ तो करना पड़ेगा तो मैंने सुचा एक इंस्ट्रक्टर हायर करता हूं वो मुझे सुमिंग सिखाएगा तो zajis के थे तार से जोडि videos की मैं नहीं था तार से जोड़िगा थाएग तो था effort अड़े पुल जोड़ी तायए तार से जोड़ी तो सकता ही नहीं था oh पूल के बैक जो पूल के फोर्थ हाओ, स्विविंग करते पूल में आगे तक जो पीछे तक आँ अगे तक जो इधर आओ वापस आओ जाओ बैक एन फोर्ट स्विमिंग करो करें मैंने घंटो घंटो भई या तीन महीने तक यही प्रैक्टिस करा तब जाकि मेरी बॉड़ी यूज चूई पानी के अंदर फिर से करें फिर उसने मुझे तीन महीने बाद second exercise क्या करा ही मुझे जो है सास लेना सिखाया सास लो और पूल में जाओ एक्सेल करो तो उसने उने ब्रीधिंग प्रैक्टिस करा ही वाटर में ब्रीध कैसे कर पाए कैसे जो है सास रोक के पानी में रह पाई यह वाली उसने मुझे प्रैक्टिस करा ही कि फिर उसने मुझे प्रैक्टिस करा ही कि पूल में बैठो और पूर में पैर चलाओ अपने पूल के किनारी पे बैठो और पूर में पैर चलाते रहो कोई किया का पागलुवाला काम है पैर को ऐसे साइकलिक मोशन में चलाने का क्या फायदा है करें बट मुझे बहुत फायदा हुआ पीस बाई पीस, टुकड़ा टुकड़ा जोड के, उसने मेरा पूरा इंस्ट्रक्टर ने मेरे को एक बड़या स्विम्य और बना दिया और अप्रेल के, हलो लागबा, अप्रेल का महिना त Richard gefragt एपने मुझे का सर जी तैयार हो जहां मर जी स्विमिंग कर रहा है जो और तो मुझे थोड़ा बहुत ड़र लगा और मैंने डर को का डर मेरा क्या बिकाड लोगे पर के फिर भी मेरे मन में कुछ वहम था कि नई भाई अभी तूप्रो नहीं हुआ तो चेलर नहीं बनाए तो मैं गया नूंहम्भ रफोसा या बंड वर्त मैं बॉक्वा पोछबे सब्वाइब कर ल्याद करेंट यिजनर अबूकहा है जल आंग होगते फ्वास् tane-ट्रम को सब्सक्राइब सब्सक्काइब होगा मैं फिर चौना है एक अड़ ऑ करने तो कहेरे मैंने फिर एक और trip मारी अब मैं गया लेक warm lake पे एक glacier glaciers के नाम पाहडो के नाम रखे हैं वो तो इतना यान मिद करो लास्ट में यह जाता है warm lake पे warm lake और उस lake पे जागे कहेरे मैं trekking करके warm lake पहुचा कैम्प लगाया वाम लेक के साइड में सुबह वाम लेक में कूद गया मैं और मैंने लेक के एक सोड से दूसरे शोड तक स्विम करके गया और उस बार मुहिर को एक बार उस जील के अंदर डड़ नहीं लगा उस लेक से मैं वाम लेक से बाहर निकल के मैं एक पीक पे चड़ा उस पहाड़ी का नाम है गिल बर्ड पीक और कहरें वहां जाके मैंने जैसे वो जो है चीक के मैं चिलाया मेरी आवाज एको होगे मेरे सामने वेर को वापस आई कि मैं जो है अकमप्लिश कर लिया है अपने फियर से जो है मैं उपर उठ चुका हूँ और वो उस दिन पर समझ जाते हैं लाइफ की असलियत कहरें यह करके ना वाम लेक पर जाके मेरे डर के आवे मैंने जीत पाली कि वाटर के टेरर्स नहीं लगता है मुझा मैं नहीं डरता हूं पानी से तो कहरें मुझे एक बात समझ में आई क्या कि in debt there is peace कि मन्ने में तो peace है बस मन्ने का जो डर जाला था और जब मैं पानी की मन्ने वाला था उसका मेरी लाइफ पर आगे का एफेक्ट पड़ा कि पानी देख के मेरे डर जाता था वो भी तो के फाइनली मुझे समझ में आया that all we have to fear the fear itself कि भाई डर के आगे जीत है बिखाया जाता है मैं कि आपको डर से डर नहीं है डर को overcome करना है जैसे Douglas ने करा उनको swimming pool में सीखने के बाद भी इंस्ट्रक्टर से डर लग रहा था तो swimming pool में अकेले swimming करी लेक पे swimming करी तब भी डर आया तो तीसरी बार swimming करी तो अगर आपको लाइफ का प्रो प्लेयर बनना है तो अहीं तो प्रोश्वार बनना था ना तो भाई डर के आगे जीत पानी पड़ेगे जिस चीज़ में इतना सा भी डर आ रहा है तो उस डर को वरकम करना है अब वो एक कोटेशन भी इसमें बताते है प्रेजिडेंट रूजवेल्ट की प्रेजिडेंट रूजवेल्ट ने कहा है all we have to fear is the fear itself कि भाई हमार को ना डर से ही डर लगता है और उसे डर से डरना बन करना पड़ेगा और जो प्रेजिडेंट रूजवेल्ट है यह मैरे को कि इनके दोस्त भी थे ठीक है तो यह जो है डगलेस की कहानी आपे complete होती है इनको लाइफ में फाइनल या पीस मिल चुका है अब इन्हें पानी से डर नहीं लगता ह अब हमें यहां पर सीख दे रहे हैं कि डर ना नहीं चाहिए लाइफ में डर लग रहा है तो भाई आप उस चीज को ओवर कम करो complete होता है प्यारा साथ चैप्टर इंपॉर्टेंट चैप्टर डीपोर्टर एक्जाम के लिए और मैं मिलूंगे आप से नेक्स वीडियो में भी फॉर्टर के फिलिंगो बुक एब चैप्टर कि विस्तास बुक है शॉर्टेजय एकस्प्राइशन अपेयरो बना दिया डिस्क्रिप्शन वक्स के लिए पड़ सकते हो इस चाप्टर के नोट समरी पोईटिक डिवाइज इस क्वेश्ट आंसर का स्टर्टी मटियल एक्सिस करने तो इंसेग्रम एडी लिंक वह से देख सकते हो कॉमेंंट सेक्शन में मैं नोट सente करोंगी शोट वह से देख लो और मैं चलते हो मिलिगों एक टार्स वालार अधर नश्ड दो चूहे के पिंचरे बनाने के लिए इसको चाहिए होती ती सित्वोन जाइबे ती मुझेट्य मे देड़ं यह है कहां चेला अइनको पढ़ने कशूर से और उन ग्राये करें, ग्राफ की किमोचार बता अपना पेड़ भाइने के लिए अपनी भूख प्यास मिटाने के लिए चोटी मोटी चोरिया भी करनी पर दी यह मत्सों कोई बहुत बड़े डागे डालता था नहीं सिंपल सिंपल को न कोई चोरी इसको नहीं होते तो वैसे तो नहीं सब्सक्राइब हो बहुत दुबला पतला मांसकते हो और ना अले में लटक रखे होते थे बहुत सारे राट्राप और गाल जो थे वो बिल्कुल दबे हुए थे और आखों में हर समय भूग दिखती थी ऐसी थी हमारी राट्राप सेलर की हालत तो ऐसी हालत में यह रोज जो है पैदल चलता रहता था कभी इधर कभी उधर तो उसी समय इसके माइन में आजाती है एक फिलोसोफी का यह फिलोसी क्या आति है यार ये जो पूरी दुनिया है यह येब हैव किया है ये एक रेट्राप है पूरा वर्ल्ड एक राट्राप एक चुहे का पंजरा है अलग अलग-अलग टाइप की बेट, बेट क्या होता है, लालच, यह इंसानों को अलग-अलग लालच देता है, जैसे बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, बड़ा बंगला, अच्छे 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 कपड़े, ठीक है खाना, और जैसी ही कोई इस लालच की तरफ जाता है, तो तो घूमते घूमते अपने पूराने कुछ लोगों के बारे में सूच था जिनको यह जानता था, कि हाँ, उसकी लाइफ में पर ऐसी हुआ था, उस लालच में वो फस गया था, फिर उसकी तो लाइफ खराब होगी थी, उसके साथ भी यह हुआ था, तो जब भी यह परिश सूच के अपने आपको थोड़ा रिलाक्स कर देते, अब एक दिन क्या होता है, बहुत रात हो रही थी, घर ठीकाना तो कोई है नहीं, बहुत ठंड का सौमेत हुआ, यह दिसमबर चल रहा था, तो यह चल के जा रहा होता है, एक सड़क पे और बहुत ठंड हो रही है, तो स हमेशा जब यह किसी दर्वाजे को खटकाते हैं, लोग सड़ी भी शगल आते हैं, आज कुछ अलग होता है, इस घर के अंदर थे एक बुड़े अंकल और बुड़े अंकल भी लोनलीनेस के शिकार थे, अकेले पन के शिकार थे, क्यों ना ही उनके कोई घर में जो वाइफ बच्चे थे, बाथ करें वाले तो वो सोचते कि ए रहे इसी हैं को भुषब च्छी को बुड़ाले तो ये घर जाता है तो इसके लिए टीस्टी सा एक दलिया बना दीते हैं ठीक है और दलिया रहने के बाद ऐसा एक टोबाको रोल था उनके बाद एक बड़ा सा त्मबाकू का बाईको को कट करड़ा इसको pipe देते हैं और इसको smoke भी कराते हैं यह smoking करते रहते हैं और फिर जो है पत्ते निकाल के लाते हैं और एक game खेलते हैं जिसका नाम होता है और अपनी गाई है मेरी जो गाई है बहुत एक्स्टारणीरी है मैं आप रोट आपने गाय का दूद निकालते हुआ वह पूरे काव में गाय का दूद बेशता हूं और मुझे पदा इतनी कमाई हो जाते हैं पिछले मैंने ने मिना अपनी काई का दूद बेच के 30 क्रूनर कम कैसे कमाले क्योंकि इस बिग अमाउंट 30 करूनर तो यह अंगल के तैया रुख जा रुख जा तुझे यकीन नी हो रहा ना रुख जा मैं तुझे दिखाता हूं क्योंकि इसको एक तो यह अंकल उटके जाते है अपने घर से बाहर तोड़ा सा एक खिड़की सी होती है उप पैसों को बशी ना वना ना खा लिया बाते बाते कर ली पते किल लिए समोग भी कर लिया आप दोनों सो जाते हैं अंकल भी सोजाते अब सुझाता उंकल है अक्कृण नियुक्त मेहा जा रहे लहा कि भाईया जब घर का मालके जो है उटके सुबा चला गया है तो मैं क्यों इसके घर में पढ़ा रहा हूं और सोया रहा हूं तो यह भी तैयार होता है और बाहर निकलता है अब अंकल घर पे तालवा लगाते हैं यह दूनों एक दूसरे को क्रॉफ्टर अंकल अपने रास्ते अपने गाई के पास जा रहे थे यह अपने रास्ते चला जाता है अब यह आगे चल के जा रहा होता है सड़क पर आदे घंटे बाद यह वापस मुड़ता है और क्रॉफ्टर के घर के नीचे आके वापस कड़ा हो जाता है उनिया कल यह क्यों आया था तो यह आया दा और चुराने के पाद में जो है पैसे चोरी हो गए उनके साथ तो हो गया दोगा उन्होंने तो विश्वास करके इसको बताया बट यह आप में फस चुका है इसको लालच मिला वो कि भाया 30 करोनर है 30 करोनर है अब यह फसने वाला था तो यह क्या करता है यह पैसे चुरा के न अब फॉरेस्स का रास्ता पगड़ लेता है यह ना आम सड़क से नहीं जाता पबलिक हाय जाता है यह तो बड़ा चालू हूं मैं तो फॉरेस्स में से निकल गया इधर उदर कहीं निकल पड़ूंगा ना मुझी कोई पकड़ा जाएगा ठीक है तो यह अपने आपको चलता रहता है और धीरे धीरे यह फॉरेस्स में अंधेरा होने लगता है रात हो रही होती है और फॉरेस्टिक भूल भूला या बन जाता है चल रहा है चल रहा है पेडलर अब इसको पेडलर बोला जाता है हमारी स्टोरी के अंदर तो इसको नाम नहीं पता है हमारे को एं तक चुका था इसमें एनर्जी ही नहीं बची थी और इसे लगता है कि भाइसा मैं फस गया मूमाया में हो गई मेर से भी वही गलती जो मैं लोगों की सोच सोच के बहुत मज़े लेता था कि ये फस दिया राट राप में ये कह रहा आप मैं खुद फस गया हूँ राट्रैप में वो जो 30 करोनर थे वो मेरी बेट थी अब यह जो फॉरेस्ट है यह मेरा पिंजरा बन चुका है अब मैं यहां पर फस गया हूँ अब यहीं मेरी मौत हो गएगी क्योंकि इतनी ठंड है इतनी ठंड है और मेरे में एनरजी नहीं वर्चिया ना ख सर रखता है यहां पर जोड़् सार रहने सब काम में होजरा जाती हैं हाज पहूरतीप सब्सक्राइय पहुलेगा गाएगे और यहां पहूर पर पास में कोई प्रिंव पहले जब तो जब हो काम कतते थे और यहां पे लोहा जो है कंच करा जा रहता था एक मिल थी और बहुत बढ़िया से तरीके से यहां पर में पूरी रात काम चलता रहता था तो अब इसकी जान में जाना आते हैं यह सुनता है जब आइरन मिल की जो है आवाजे अब यह अपनी पूरी स्ट्वेंद गैदर करता है कि क्यों ना मैं आइरन मिल सब्सक्राइब करते हैं और वहां जाके शेल्टर सीख कर लूँगा क्योंकि इतनी ठंड में बाहर सरवाई नहीं कर सकते हूं तो यह इतनी हिम्मत गैदर करता है चलता है और आइरन मिल तक पहुच जाता है अब आइरन मिल के अंदर क्या हो रखा होता है यह पहुच जाता तो हर बार एक लड़का थोड़ी देर बाद जाके पिगलेवे लूहे में एक शौवल चला रहते हैं जैसे कर्ची होती है ना हमारे घर में सबजी चलाने के लिए वैसे बहुच बढ़ा सा को शौवल था उससे वो लूहे को पिगलाने के लिए चला रहा था मास्टर जाता है उस जखे को जहां पर लूहा पिगलाया जाता है और वो में लूहा जो थे मास्टर स्मिथ उनके सामने जाके खड़ा हो जाता है अब वह भी देखते है कि ऐसा सा आदमी है गले में लटका रखे है इतने सारे पिंजरे फटे पुराने खपड़े और बहुत ही परे ठीक है बस इतना जवाब देता है क्योंकि वो यूस्ट्यू था इस चीज़ को कई बार गरीब लोग जो है आज आते थे फॉर्ज में रात रुखने के लिए तो इसे भी बाते नहीं करने थे कोई उससे बैठके यह अराम से कोने में जाता है एक छोटा सा आइरन का टुकर आइरन मास्टर आपको बताया गया है वो जो ओनर है वो बहुत जादा उनकी ऐसे ड्रीम है हाई कि यह चाहते है कि इनके जो लोहा निकले ना इनकी फैक्टरी का वो पूरे वोल्ड में बेस्ट टाइप का लोहा जाए तो यह जो है दिन रात जो है नदर रखते हैं अपने इंस्पेक्शन करने आइरन में आते हैं तो इन्हें दिखता है कि मीरी आइरन में यह क्या पड़ा हुआ है एक राग मफिन सा यानि कि बहुत महले पुराने सो थे और अब क्या और अखा था वह कपड़े क्यूंकि गीले थे उससे उन कपडों में से दुहा निकल रहा था अब आप आप के पास गीले कपड़े तो दुहा निकले करना है वापरेटों के तो दुहा साने को किया है तो यह जाते कहते हैं अच्छा कोई आदमी है तो अब मास्टर स्मिट जोत के जैसा हमारे आरन मास्टर नीते है जैसे वह में वाले लोहाड ने तो इंटरस ने जाते हैं और कहते हैं इसको निल्स ओलफ इस यू अब यह लिग दिया जिसे तुम स्मझ जो निल्स ओलफ अब भाई यह जो ओनर है बड़ी अमीर है वाई साब यह इतनी बड़ी आरन मिले हो जवाने में इन्हें क्या लग रहा है कि यह हमारा ट्रैंप है त्रैंप मतलब यह लगता है कि यह कौन है यह इनका कोई आर्मी का पुराना दोस्त है तो अब जैसे इसको निल्स ओलफ बोलता है तो रैट्रैंप सेलर ना लेटावाई होता है यह इनको मनहा नहीं करता एकदम से अपने तिवांग में सोस्ते हैं तो मैं अभी चुप रहता हूं क्या मता अब हम पैसे नहीं बोलेंगे क्यों यह स्वीडिश है तो यह सोस्ते मुझे कुछ करोणर दे तो यह उनको जवाब देता है अंकल को आर्मास्टर को कि हां मेरे साथ तो कुछ ऐसा कुछ तिंग्स आव डाउन हिल विद में हां कुछ गलत हुआ मेरे साथ तो यह अंकल कहते अब मैं तुम्हें कभी ऐसे नहीं रहने दूगा तुम चलो मेरे साथ में वैसे भी क्रिस्मस है का मैं और मेरी बेटी अकेली रह गए हैं अब ठीक है मेरे बच्चे बहार पढ़ने गए हैं मेरी वाइफ एलिजबेट के डैथ हो चुकी है और क्रिस्मस है कल परसों में मैं तो सोच रहा था मुझे कुछ पैसे दे के जो है चले जाएंगे बट ये तो मुझे कहने है मेरे घर चल तो यह मना कर देता है नहीं क्यूं कि इससे पता है कि अगर कल को ने पता चल गया मैं इनका दोस्त नहीं हूँ तो यह सीधा मुझे पुलिस में पकड़वा तो आइरन मास्टर भी दोस्त उस प्लीस किया कि एक भाइच का नाम है जटे वास मुर्टें कि क्या समझ रहे हैं तो वह अपने में लोहार को कहके जाते हैं तो तो तुम्हारे साथी रहे का मेरा तोस्त इसका धियान रखना और वापसी पे हसते वे जाते हैं मतलब कि उनके दिमाग में अब भी कुछ चल रहा था और कुछ देर ही बीटती है कि फिर से आ जाती है एक घोड़ा गारी बढ़िया सी उसमें बैठा होता है एक बटलर और हमारे आरेंड मास्टर की जारी हिसी बेटी एडला जिसके पास बहुत बड़ा फरकोट भी था अब यदि आरेंड गवाड़ा पेनगर का उनाने हैं आप जो घ्रस्मस अवाख करोगे वैसे हम लोग अकटी है तो कहीं न कहीं ही अंकल और इनकी बेटी भी अकेले पन का ही शिकार है क्योंकि ना इनकी ममा है भाई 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 भी नहीं है तो यह भी अकेले है तो यह सोच रहे है कोई आजा हमाई साथ क्रिस्मस मनाने तो यह जो है अब सोचती है कि क्या कहूं आप बोलने ही पाता है कु जैसे हमारे घर चले चाहर है आप सुनो मेरी पात है जैसे हमारे घर जाओं वेलकम हो वैसे ही आप वापस जहानों आप जा सकते हो आप डिनर करो क्रिस्बस पे रहो और चले जाना मतलब कि उने आटार अटार वेल को कि हम तुमें कोई जेल वेल में नहीं नहीं टेंशन मतलो तो अभी उस रड़की को मना भी इनी कर पाता इतिनी काइंट थी कहता है मैडम आप आयो तो मैं कैसे मना गरूँगा सो अब ये मैडम की बात मान जाता है एडला मैडम की अब एडला मैडम और ये बहार निकलते हैं फॉर्ट से जो बटलर था वो ऐसे सर जुगा के इसको एक फरका कोट पेना दीता है क्योंकि इतनी ठंटी और ये गोड़ा गारी में बैठिये जा रहे होते हैं उनके बंगले गता है अब रास्ते में जाते है इसको जैसे बुरा होने वाला हो तो मन पहले से पहले से इबल फोर बेडिंग जाती है कि भाई तू ने बहुत बड़ी गलती कर दिया अब तो कुछ पक्का गलत हो बट रात को तो कुछ नहीं होता है अब अगले दिन सुभा की बारी आती तो उसके पापा कहते है रहे नहीं नहीं अभी उसकी वो ट्रैम्ट मेंनर्स हट जाएंगे नहीं जो कपड़े उपड़े जब नहां दोके बाहर निकल के आएगा मेरा दोस्त तब देख रहा है और फिर हम उसके लिए कोई बिसनस सोचेंगे बढ़िया सा मैं तो भही अपने अब जब सुभा की रौश्णी में तयार होके एडला के पापा आयरियन मास्टर देखते हैं हमारे पैडलर को तो वो बहुत गुस्ता हो जाते हैं और चिला के बोलते हैं ये क्या बात हुई यानि की रात के अंधिरे में वहां इतना अंधिरा और आग में तो उन्हें moija तो मुझे है ने कुछ ने का, ने मुझे बना इतना मैं तो तो कहते हैं तुम मुझे तो मेरे दोस्त नहीं हो अब तो तुम्हें शेरिफ ही बदाएंगे तुमने क्या कर रहता है यानि कि फूलिस बुलाने की धंकी डेते आधाया सा भाया यह ऐसे अपना जो है से मुक्का बनाते उसको टेबल पर मारते हैं यह कर लो आप मेरे साथ पहले तो मुझे इस राट्राप में फसाया मुझे बेट्स दी की क्रिसमस पर अच्छा-चा खाना किला होगे इतने बड़े घर में लेकिया वह और अब मुझे जो है आप फुलिउस को देने को कह रहो ठीक है मैं इस रालश में फस गया ना कल को आपके साथ भी कुछ ऐसा होगा आप भी किसी रालश में फस होगे यह पूरी दुनिया राट्राप है आप भी ऐसी फज़ोगे राट्राप के अंदर अब जब ऐसी फिलोसिफी दाप आप रजर की स जैसी राटर अप सेलर बाहर निकल रहो था यह जाके दर्वाजवन करती थे और कहते हैं नहीं पापा मैं इनको घर से बाहर नहीं जाने दूँगी वो कहते हैं अरे क्या हो गया बेटा यह क्या बात करी हो तुम हम क्यों किसी को जानते हैं नहीं अन्नोन इंसान को अपने घर है ना परिवार है कभी भी एक रात धंक से सोई नहीं होंगे कभी इनोंने एक अच्छा खाना नहीं घाया होगा क्रिस्मस का तो मतलब योदा है लोगों की मदद करना तो मैं चाहती हूं एक आप जिसके पास न घर है न ठिकाना है एक दिन ही सही वह अच्छे से अपना जीव बड़ीया बड़ीया खाना तो अब क्रिस्मस के लिए यह कहीं आप सेलर सोचता है यह लड़की कैसी है पागल है क्या मुझे क्यों रुकवारी है अपने घर में बटेड़ा बहुत काइंड थी तो एड़ा जो है हमारे रैट्राप सेलर को बिल्कुल है कैप्टन की तरह ही कोई घरी नहीं है सड़कों पर सोता है कभी डरे कोई आके मार ना दे कोई लूट टक कर लिए या कुछ कोई पकड़के ना दे जाए तो इसलिए एक हाग खोल के सूता था बट आज जब इसे घर का कमफर्ट मिलता है तो रैम्स जो के घर पर या ने कि इन लोगों की घर प ने साजब्स होस्तुल एकले क्रिस्मस लेट करना फिर रात कर देनर करने आते हैं और जो है खाना खाने और यहां इसने अपना खेस्मस अब कर दो आपके अधर के घर पे अब जो है सुबह और और बापा तो चैन की नीज भी नहीं ली थी तो अगला दिन हो जाता है तो एट लोग एड़ा के पापा तो चली दाते है चर्च ठीक है और राट्राइफ सेटर तो इनके घर परी था सुहा ही रहा था और यह पापा बेटी चले दाते हैं because it was Christmas तो वो चर्च जाते है प्रेयर करने के लिए चर्च से जब वापस हो आ रही होते है प्रेयर करके गारी में बैठके तो करलगबग दस बजे की बात थी और एडला का मूड भूट खड़ापता एडला बड़ी परशान बैठी थी अब क्यों परशान बैठी थी यह जानो क्योंकि ना उन्हें चर्च में पता चलिया कि कोई आदमी है जो रैट्राप बेशता है सड़कोपर उसने क्रॉफटर के यहां से जो रैम्जो आरेंड मिल पे क्रॉफटर काम करता था इन ही क्या तो काम करता थे क्रॉफटर अंकल भी उससे 30 करूनर चुड़ाए हैं तो अब रैट्राप सेलर की सचाई जो है इडला को पता चल चुकी थी और जो एडला के पापा थे उसको सुना रहते हां हां बेटा और रुकवा और जान लोगों को घर में पता नहीं किस चौर को हमारे घर में रुकवा दिया अब घर जाके पता चलेगा कितनी चमचे चांदी की वो चुरा के लेके गया होगा और भी पता नहीं क्या-क्या जैसी यह घर पाउसते हैं तो बट्ल रहीं आप थो तो उससे बट्लर है के र से चुराखे लिके गया तो बट्लर किस वो माइम भी उप पेफ्टोगे जो चूराखे नहीं लिकर गए इंफाक्त वो तो आपके लिए कोई चोड़के गए है वो तो सुबार सुबार चले ग बना हुआ चुहे का पिंजरा इतना चोटा सा और उसके अंदर एक पेपर में लिप्टे वे थे 30 करोनर वही जो उसमें क्रॉफ्टर के चुराए थे और एक लेटर और उस लेटर में वो एडला को करता है देर सारा थैंक्यू कहता है तो मैं क्यों चोरो की तरह इक पैसे अपने पास रखके तुम्हें निराश करू तुम्हें शर्मिंदा करूं तो नहीं यह लो तीस करोनर और यह प्लीज उस क्रॉफ्टर को वापस कर देना जिसने लालच देने के लिए हम गरीब लोगों को अपनी ठिड़की पे से लटका क करके रखा था यह उसे वापस कर देना और फिर एड्ला को करता है थैंक्यू एड्ला कि तुमने मुझे मेरे जैसे के इंसान को यह मोम आया में बचने से बचा लिया तुमने मुझे कैप्टर की तरह ट्रीट करके इस राट्राप में दुनिया के बच जो है फसने से बचा तो मैं एक राट हूँ और तुमने मुझे राट्राप से बहार निकाला है तो थैंक्यू सो मच एड्ला और लास्ट में वो लेटर को साइन करते हैं कैप्टन निल्स ओलफ निल्स ओलफ कौन वही वाला कैप्टन जिसको समझके अंकल अपने घर पे लायते इसको तो वो कहत लेरेस्येया चैप्टर होता एंड और हमारा राट्राप से भाहर निकल गिया दुनिया के राट्राप से बचने के लिए तो यह रहा ड़ साथ करिके इस लेटर कोजि़ुरों रीड कर लो हमारे लेटरे को निल्खा था और यह मोस्ट अमेसिंग चैप्टर कंप्लीट होता वहर चैप्टर के important question करा दिये हैं चाहिए बूर इग्जाम में कितने ही difficult question आदे हैं यू विल बी एगल तो आंसर अगर आप वो 10-15 question पढ़ लोगे जो मैंने आपको पढ़ा हैं so go and watch the other videos मैं मिलूंगी आपसे नेक सीरो में so stay tuned for the next video Welcome to my channel I am Subritzahani आज हम पढ़ेंगे देखो हमारी फ्लेमिंगो बुक का चैप्टर इंडिगो अब यह चैप्टर बहुत सारे भाई मैंनों को लगता है बहुत difficult बहुत लेंदी और boring सातो ना ही difficult है ना ही लेंदी ना ही boring है बहुत ही जादा बहतरीन चैप्टर है यहाँ आप जानोगी क्यसे महत्मा कांदी जी, father of our nation हम सब इनके बारी में बहुत कुछ सुनते है, जानते है हम सब बचपन से महत्मा कांदी जी के बारे में we know that यह हमारे freedom fighter है आज तुम जानोगी कि महत्मा गांदी जी कैसे उनोंने हमारे freedom fighter जब वो बने कैसे उनको वो शुरुआती समय क्या था वो turning point क्या था उनकी life का कि जब उन्होंने decide करा कि मैं अब अंग्रेजों को भारत में नहीं रहने दूँगा मैं तो पुरा protest करूँगा कि भाई अंग्रेजों भारत छुड़ो तो कब गांधी जी ने freedom struggle के अंदर आपको अलग-अलग movements के अंदर participate करना शुरू करा तो वो starting point क्या था वो जानोगे आज आप इस chapter से कैसे हमारी अजादी की जो लड़ाईयां थी जो लड़ी गई उनमें जो है गांधी जी का role क्या से start हुआ था ये आप जानोगे ठीक है तो ये जानते आप किसके थूँ एक बहुत बड़ी writer है उनका नाम है Lewis Fisher ठीक है तो Lewis Fisher जी जो है वो जो है एक बार गांधी जी के पास आते हैं गांधी जी के आश्रम में सिवा ग्राम में ठीक है और वो कहते हैं मैंने तब गांधी जी से बात करी और यही Lewis Fisher ने गाधी जी की लाइफ पे बहुत अमीजिंग बुक भी लिखी है जिसका नाम है The Life of Mahatma Gandhi तो Lewis Fisher ने Mahatma Gandhi जी की लाइफ पे किताब लिखे है The Life of Mahatma Gandhi Lewis Fisher ने जो एक बहुत फेमस राइटर है तो Lewis Fisher की यह जो बुक है The Life of Mahatma Gandhi की बहुत फेमस बुक है Mahatma Gandhi की जो लिखी गई हो सबसे बहुतरीन बुक्स में से एक है और इस बुक का ही एक एक सर्प लेकर आपका पूरा चैप्टर बना दिया तो होता क्या है Lewis Fisher जाते है Mahatma Gandhi जी से मिलने उनके आश्रम में ठीक है और तब Mahatma Gandhi जी उन्हें बताते है कि कब उन्होंने डिसाइड करा था कि वो जो है अंग्रेजों को भारत में नहीं रहने देंगे और वो अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाएंगे तो वो स्टार्ट कब हुआ था अब Gandhi जी अपने पूरी बताएंगे यह हुआ यह हुआ यह हुआ और हम बहुत द्यान से सुनेंगे वो बता किसको रहे है वो लुइस फिशर को बता रहे है और लुइस फिशर इसे अपनी बुक में लेख लेते हैं कॉंग्रेस की जो है एक मीटिंग के अंदर कॉंग्रेस पार्टी की एक असेमली हो रही थी मैं वहां गया वा था और वहां पे बहुत सारे डेलीगेट्स आ रहे थे बहुत बड़े बड़े लिखे लोग वहां आ रखे थे कहां पे जहां पे जो है इंडियन नैशनल कॉंग्रेस की एक असेमली हो रही थी वहां उसेमली के बाहर मुझसे मिलने वाता है एक इंडियन फार्मर उसकी स्टेट कैसी थी बहुत ही पतला सा था ऐसा था जैसे बहुत कमजोर हो जैसे उस जमाने में हमारे सारे इंडियन फार्मर्स लगते थे बहुत कमजोर बहुत गरीब सा और अपनी आखों में उसके पीजिक उमीद कर मेरे पास आता है उस जो है और कर नाम था राज कुमार शूपला जी थीक है राज कुमार शुकला जी है से मदद नीके ली आया थे यह इढ़ाइ यहां इंडिया नैशनल कॉंग्रिस के असेमली में कि कोई भी यहां पे बड़े लोग जो आई भी इतने पड़े लिखे इन में से कोई भी मेरी मदद कर देगा बट वहीं कोई आर्मी ने कहता है कि तुम गांधी से जा के बात करो गांधी तुमारी मदद करेंगे तो यह गा जिनकी समीनों पर हम काम करते हैं उन्होंने हमारे साथ धोके बाजी करिया आप प्लीज में साथ चमपारन चलो और हमारी मदद करो तो गांधी जी कहते मैं आपकी मदद तो करना चाहता हूं बढ़ी मैं बहुत बिजी हूं मुझे कानपूर जाना है फिर मुझे यहां जान है मैं तो बहुत बिजी हूं अभी तो राजकुमार जो शुकला जी थे वो तिर रेजोल्यूट इलिटरेट थे पड़े लेके नहीं थे बादमने इरादों के बिल्कुल पक्ये थे ठीक है जब आप फ्री होगे मैं तब आपको उने साथ लेके जाओंगा तो गांधी जी क करते हैं बैक करते हैं कि आप एक डेट फिक्स कर दो जिस दिन आप मेरे से मिलने चम पारना होंगे और प्लीज हमारी मदद के जिए तो गांधी जी राजकुमार शुकला जी का यह स्टाइल देखके उनका परसीवेरेंस देखके कि भाई क्या आदमी है यह मेरे को पीछा जोड़ा इसने अपनी मदद मांगने के लिए अपने फार्मर भायों की मदद मांगने के लिए तो मैं की हल्प करूँगा तो गांधी जी ने उन्हें कहा कि अभी भी मैं बिजी यू मैं इस देट को जो है आऊंगा कलकता तो में मुझ से आके मिलना और फिर वहां से हम लो गांधी जी का कैरें मैं गया उनसे बात करें राजकुमार शुकला जी से मैंने और राजकुमार शुकला जी ने फिर एक ट्रेन पकड़ी ठीक है तो कलकता में राजकुमार शुकला जी गांधी ची को आफ्टे संब डिसीव करते हैं और दोनों ट्रेन में बैठते हैं अब बहुत फीयमस नोन परसन हमारी कंठरी के उनके धर पे दॉटकर के घर कॉन राजीन ही के प्रसात वो कारी के पहली President वी वैंति chegou जाते है उस समय पे वह कौंग्रेस पार्टी के बहुत बड़े प्रेजरेंट नहीं तो घर पे थे ही नहीं बट उनके नौकरों ने राजकुमार शुकला को अंदर आने दिया क्योंकि उन्हें पता है कि यह करफी बार हमारे सर से मदद मांगने आते रहते हैं बट वहाँ पे इस इनसेदेंट होता है गांदी जी अफ्यरा से गांधी जी को भी में दते नहीं पानी बीए वह फिर वह थे। क्रिपलानी ठीक है वह जो फों है एक बहुत बड़े कॉलिज के प्रोफेसर अर्च मोखस को दिपीर ने पनले जी अ Ο तो उनको टेकनिकल समझाए फैक्स बताए क्या हुआ है कैसे हुआ है लॉयर से मिलना था उने तो वह कहते है मैं मुझाफरपूर जाऊंगा और आचमा शुकलाओ कहते है तो अपने घर जाओ आप चंपारन जाओ मैं सब करूंगा आपकी मदद करनी के लिए वह मुझाफरपूर में अपने दोस जीबी क्रिपलानी को टेलीग्राम करते हैं और कहते हैं 15 अप्रेल का दिन था रात को 15 अप्रेल 1917 के मेरे स्टेशन के बाहर मैंने दीखा कि वह प्रोफेसर अपने बहुत सारे सुडेंट्स के साथ मेरे से मिलने आए थे सब ने मुझे बह मैं जो मलकानी साहब के यहां रुका दो दिन यह बहुत एक्स्ट्राइणरी बात थी उस जमाने में क्यों भाईया कहरे उस जमाने में कोई नॉर्मल मिडिल क्लास लोग कोई भी नॉर्मल हाउस होल्ड कोई भी गाउवाला शेहर वाला अपने घर के अंदर किसी भी मेरे ज जैसे नहीं थे वह नहीं डरे मैं दो दिन उनके हां पर रहा और भाँ से मैंने अपनी आगी की करवाई करी बहुत की नौटी मुटी मूटी फ्रीश वसूल कर रहे ते जो है और मदद कुछ होने जी ती तो गांदीची जब पूरा के समझते हैं उन्हें पता चलता है कि अ फाइदा नहीं है क्योंकि यह ब्रिटिश के ब्रिटिश ब्रोड्स बहुत डरते हैं वह लगता बंधिवर ब sexuality अरजिदों लेके poor farmers से हमारी country है ठीक है बताती हूं तुम्हें कि Indigo Plantation Workers का ना क्या नाइन साफी हुई थी इनके साथ राजकुमार शुकला जी के साथ क्या नाइन साफी हुए थी तो देखो यह Indigo Plantation Workers यानि कि जो यह farmers थे सारी के सारी यह Britishers के साथ एक contract में थे एक written side contract इनके बीश में था वो क्या था यह समझो जितने भी खेत होते थे पथा आप यहां चंपारन में जितने भी जमीने थी जितने भी खेत थे वह किसी भी farmer का अपना नहीं था क्या था वह इन सभी दे दिया करते थे इन फार्मस को कि तुम भही आपे क्यों Nous अचे कberspace परों कि हुआ में थोड़ी दे थे देंगे खेट काम करने क्लियों नहीं क्या लेंगे किराया लेंगे तोकि किसी के घर रहते हूं को अगर किराया का घर न पड़ता है रहने के लिए है तो ऑविसली उन्हें अगर वो उनकी रैंडलोट्स की खेतों पर फार्मर हमारे काम करें तो उन्हें किराया देना पड़ेगा अब किराय में पैसा नहीं लेते थे यह लैंडलोट्स यह कहते थे जो भी खेत है उसके 25% हिस्से के अंदर तुम उगादो एक इंडि इंडिगो बहुत इंडिगो की डाई हम इंडियन फार्मर से उगवा के यह बना के प्रोसेस करके बेचा करते थे बहुत कमाई करते ते यह ब्रिटेश लैंडलोट्स फिर इनको पता चला कि जर्मनी के अंदर तो यह इंडिगो लैब में बनना शूरू हो गया सिंथेटिक बहुत मुश्किल बहुत दिफिकल्ट होता था इंडिगो गानिका प्रोसेस तो फैक्ट्री में जैसी इंडिगो बना तो मतलब यह फार्मर का जो यह 25 परसंट फार्मर इंडिगो गारे थे उसकी तो पूरे वर्ल्ड में से डिमांड ही खतम होने थी किसी को जरूरती ना करना पड़े इनके 25 परसंट इंडिगो की हमें कोई जुरात नहीं है तो इन्होंने क्या करा चालू बंती इन्होंने सोचा यह कॉंट्राक्ट तो एंडिगो बनाते हैं इनको कहते हैं कि हमें कुछ पैसे दो तो भाई अभी फार्मर को तो नहीं पता था कि फैक्ट्रियों करने से तो अपनी मर्जी से कहा ठीक है जी हमें नियूगाना 25 इसे में इंडिगो आप कउंट्राक्ट एंड करते एंडिगों और कुछ ऑन्रें करने करना हों और करें बागियों कि नहीं जबर्दस थी नहीं आज के बाद इंडिगों तो तुम यह कारीच करो और उसको करन नहीं मानते थे तो उन्हें पिटवाया गुंडों से और जबर्दस्ती फार्मर से जैसे राजकुवान शुक्रा को भी जबर्दस्ती उनसे कॉंट्रैक्ट एंड कराया और एंड कराना फ्री में एंड कराया कि खतम हो गई तुम्हारे को डिमांड उसके इंडिको की तो ऐसी आप हमारे को इंसाफ दिलाओ यह ब्रिटिश लैंडलोड से हमारा पैसा हमें वापस दिलाओ तो चलो पड़ते हैं पूरा केस डिटेल में समझ अब फिर गांडी जी क्या करते कहते हैं अब तो यह ब्रिटिश के पास ही जाके बांजरा जो है समझ में आएगा तो वह जात बली करता है कहते हैं कहां से आई हो तुम इक हैं तो नहीं जाओंगा है से मैं कोई भारवाला नहीं हूं मैं अपने इंडियन भाईयों की मदद करूँगा गांडी जी को वहां कोई help नहीं मिलती है तो गानी जी फिर चले जाते हैं मोतिहरी क्या है चंपारं की capital थी उस समय साफी हुई अभी दिन वह उस घर में बैटके सब कुछ लिखा पड़ी करी रहे थे कि उन्हें सुनने में आता है भाई पास के गाउं में एक फार्मर को बहुत मारा पीटा गया उसके साथ बहुत गलत सुलूक हुआ है तो गांदी जी सोचते हैं उससे मिलकर आता हूं उसकी पर दो मोतिहरी गांदी जी मान जाते हैं बात और जैसे गांदी जी अपने घर पहुचते हैं वा पर जहां मोतिहरी में रड़ते वह पुलिस वाले क्या करते हैं गांदी जी को एक ऑफिशल नोटेस देते हैं बिटीजर की तरफ से आईवा और उस पर लिखा होता है गांदी जी जी ने क्या करा बहुर अब हम इंडियन से ब्रिटिश फ्रुल जब चलड रहा था दो हमें सरकate सिर्ट फ्रीडवwał को हैं और और आघोरी केली केश के लिए पूरी राज जाकते हैं बहुत सारा काम करते हैं पूरी की पूरी रिपोर्ट राजींदर तो तुम पीछे से काम संभालना सारा का सारा अपनी वाइफ को आश्रम में बहुत कुछ बता देते हैं लिखे कि यह करना आगे यह करना है और पूरा का पूरा की किस्से को जो इंडिया के वाइस रहाई थी उस समय पे ब्रिटिश के द्वरा पॉइंट करे गए उनको भी ल और बप्रिटी है ती फार्मर्स की भीर थी साही के सारे फार्मर शेर क्रॉपर्स इंडिको प्लांटर के साथ लिख साफी हुई थी कछेरी के बार खड़े हो जाते हैं क्यों आए थे वो क्योंकि उन्हें सुनने में आया था कि कोई है गांधी महत्मा महात्मा एक महांसूल जो हमारी मदद करने है आज वो प्रॉब्लम में है तो हम उसकी मदद करने जाएंगे अब इतनी भीर देखकर farmers की Britishers दर जाते हैं वो court में बैठे वे जितने officers थे officials थे वो डर जाते हैं कि आज गांदी को सजा सुना दी तो ये farmers पता नहीं क्या ही कर देंगे तो वो कहते हैं हम case postponed कर रहे हैं हम थोड़े दिनों बाद case की सुनवाई करेंगे तो गांदी जी कहते हैं आज ही होगी सुनवाई तो वो सुनवाई करते हैं फिर case की तो हां पर गांदी जी कहते हैं हां मेरी गलती है मैं guilty हूँ मैं खुद कह रहा हूँ या court में ख़ड़े हूँ के बट में जो है conflict of duties में हूँ ये इस पर question आएक conflict of duties में क्या करूँ एक तरफ है कि हां मैं ब्रेटिश की बात नहीं मानना हूँ मैंने गलत करा है मैंने law and order के खिलाफ जा रहा हूँ मैं बर दूसरी तरफ है मेरी conscience मेरी अंतरात्मा मैं अपने farmer भायों के साथ नाइन साफी होते वे नहीं देख सकता हूँ तो यह मेरी अंतरात्मा की अवास को मानना मेरे लिए जादा जरूरी है तो इसलिए आप मुझे सजा दिये सकते हो जो भी हो मैंने गलती तो की है तो भाई वो जो है कोर्ट में जो जज होते हैं वो कहते हैं सब लोग मिलके decide करते हैं कि दो घंटे बाद इसको दुबारा continue करा जाएगा सुनवाई को और गांधी जी को कहते हैं 2 गंटी लिए mail भर दो गांधी जी कि दोड़ डर रहें थे वहां बेठे हैं अनदर ब्रेटिश वह डर रहें थे farmers की भीर से फिर द वहारा ऑज नहीं दिया जाएगा पता नहीं कब दिया जाएगा जब देंगे सूदेंगे उतने समेक लिए गांदी जी चमपारण में आराम से रह सकते हैं तो मतलब गांदी जी की जीत हो गई इंडियन फार्मर्स की जीत हो गई गांदी जी बहुत खुश होते हैं क्यूं क्यूंकि वहाई वो फार्मर्स भाह म네ं लुए उनसे बैट के बात करते हैं देखो अगर बार Milo हो जाती है मुझे कहे दिया जाता है मुझे जील हो तो आपकी करोगे निए हो पिर जाएंके एहां हम ऑपड़ की मदद तो फिर राजेंद प्रसाद जी उने कहते हैं और बागी सब लॉयर्स कि हम आपके पीछे-पीछे जेल जाने को भी ताही आ रहे हैं और आपके साथ हमेशा खड़े हैं यहां पर हम भी फार्मर्स की मदद करेंगे ठीक है तो उस दिन गांदी ची डेक्लेयर करते हैं इसको यह बहुत इंपॉर्टन कोशन एंडिगो से कब कहते हैं गांदी जी जीती नहीं कही थी पर पहले ही कहते थे हैं जब इतने बड़े-बड़े दिगज लोगों ने कहा कि हम मदद करेंगे फार्मर्स की और यूनिटी आ गई थी फार्मर्स के अंदर तो वो कहते हैं एक आत दिन के अंदर या कुछ दिनों के अंदर गांदी जी के पास एक लेटर आता है और उस लेटर को किस नहीं भीजा था उस लेटर को जो है भीजा गया था लेफटिनेंट के द्वारा एक बहुत बड़े ब्रिटिश ऑफिसर के द्वारा और उसमें लिखा हुआ था क भाई जो गांधी जी है ना उनको जो ये केस है ड्रॉप करा गया है कोई साथा गांधी जी को नहीं मिलेगी ये केस को थो हम कैंसली कर रहे हैं मतलब कि क्या जो चार्जिस गांधी जी पर लगाये गए थे वो सब हटा दिया जाते हैं और गांधी जी की जीत हो जाती है और ग हटा दिया जाता है बाइच अब तो हम जिता है पहली बार इंडिया में इसीट में प्रिटिस की सिविल ने यानि कि सब लोगों ने ब्रिटिश के बार नहीं भी मानी तो भी ब्रिटिशर ने जो है गांधी पे केस नहीं चलाया मतलब हमारी जीत हो गई थी अब जो है कुछ समय बाद आगे ऑफिशल इनकोईडी वगेरा भी तो करनी है न तो अब गांधी जी को जो है उफिसर चल रहे थे उस समय पे उनके द्वारा मीटिंग करने के लिए बुलाया जाता है कौन थे उनका नाम तो सर एडवर्ड गेट ठीक है तो यह नाम याद रखना सर एडवर्ड गेट गांधी जी को बुलाते है मीटिंग के लिए कि आओ मिलते हैं बात करते हैं क्या हो होगा तो कौन थे वो लेफ्टिनेंट गवर्णर थे यह चंपारन की केस के लिए गांधी जी जाते हैं चार इंटर्व्यूस होते हैं गांधी जी इनके साथ में और तब जाके दूसर एडवर्ड गेट है वो कहते हैं कि हम एक ऑफिश्यल कमीटी बनाएंगे यानि कि तो फार्मर्स को दिखाने के लिए सिर्व गांधी जी ते उस टीम में और बहुत सारे ब्रिटिश लैंडलॉट्स थे बारे पड़े थे उनके बड़े बड़े जो है लॉयर्स हो गए मिलके उन्होंने पूरी इनकोईरी बिठाई अब इनकोईरी का रिजल्ट के लिए डि गांधी जी ने जब हो मीटिंग करी और पूरे फैक्ट्स दिखाई यह इस फार्मर के साथ हुआ इस फार्मर के साथ हुआ यह हुआ यह हुआ तो ब्रिटिश लैंडलॉट्स को अपनी गलती माननी बड़ी और उन्होंने का ठीक है भई हमने फार्मर्स से जो पैसा लूट वापस कर दो जितना तुमने फार्मर से लूटा है बट यह ब्रिटिश लैंडलॉट्स बहुत लाल शी थी कहते हैं नहीं हम तो पच्छेस परसेंट वापस करेंगे और यहां बन गया डेड लॉक गांधी जी कहरें पच्छेस ब्रिटिश तो ब्रिटिश लैंडलॉट्स इतने चालू थे जमेंतर कईयोता गांदी जी-पच्छेस परसेंट को मानेगी नाई हम पच्छेस परसेंट से जादर देंगे नहीं तो इहां पर गांधी जी ऊठके चल्याश जाएंगे और आमर्स थे वो बहुत जादा डर के रहते हैं लैंड लॉट इनके सात्य ज्टी आइकंजार करते हैं झाती है आज रहें ओर वह से ब्राइट fakta सब्दोर पार्म solid 3 गाम करेंगे य हम से कोई भी खरीं नहीं होता है और झोड़े दिनों बाद क्या होता है गांदीजी बिएक पर बीटिश की तरफ से लैंड़ोच स्टम ही एंड हो जाता है और जितने भी यह होते हैं उनको ही यह सारी जमीने मिल जाती है और क्या होता है फार्मर्स पे अपने पर जमीने और उस पर काम कर रहे हैं तो इस तरीके से गांधी जी पताते हैं कि उन्होंने मदद करी बिटिश के से किसकी हमारे फार्मर्स की तो आयत हो थे सिर्फ एक फार्मर के कहने पे और लगवक साथ महीने तक वो चमपारन रहते हैं कभी-कभी अपने आश्रम जाते हैं पूरा कईस ऐसे चला अब फाइनली ऐसा नहीं है कि उन्होंने चमपारन के पीजर्ण को 25% पैसा अब उटा के वहां से चले का नई भाई उसके बार वहां पर रहे इस पर एक्जाम में आए गा लॉंग क्वेशन वहां पर रहे कल्चर अंड सोशल डेवलाप्मेंट करने के लिए कंगा या की फार्मर्स बहुत गरीब है नहीं के बच्चों के पढ़ने के लिए स्कूल है नहीं यां कोई हॉस्पिटल है नहीं यां लोगों के घरों में टॉयलेट है तो वो क्या करते हैं दो टीचर्स बुलवाते हैं यहां मैं नाम लिखर करते हैं अपनी वाइफ को बुलाते कस्तूर्वा गांदीजी को चंपारंग रहते हैं सब लोग और फार्मर्स को एजुकेट करते हैं जो उनकी वाइफ है वो फार्मर्स को क्या सिखाते क्लेंडेलनेस रोल सैनिटेशन की वाइफ कहां कैसे यूज़ करना चाहिए अब सफाई की रखनी चाहिए यह सब सिखाते हैं फिर गांदीजी एक दिन नोटिस करते हैं कि जो गाओं की सभी औरते थी उनकी साड़ी बहुत मेली थी तो वो अपनी वाइफ को कहते हैं आप इनसे जाकि पूछो त अब जो है हम कपड़े जादा हैं नहीं तो क्या करें तो इतनी गड़ी थी कि एक दो से जोड़ी से जादा कपड़े नहीं होते थे फार्मर्स के पास पहनने के लिए और इन गरी फार्मर्स को लूट रहे थे यह ब्रेटिश वर्स अब फाइनली गांदी जी पते हैं तीन त्क अधिनि वे डोली फार्मर्स किरी नंग रहे थे जो एक को को पास इनि जब किसी को लिएक ब्र जो आपन में बी mg राएंडी नहीं रहेकर ślinिं Eugene सपनी भाजन मतों व्रेटिटेप यह कि अतर नहीं को रहे एकर क्यों से श्कान के आज करते हैं तो किसीय को सबीश ब्री लोग पढ़े लिखे एजुकेट हो और जो है अपने आपको साफ रखे सैनिटाइज रखे बेमारियों का इलाज हो इसलिए वह वहाँ पर काम करते हैं अब अब आट आप गांदी जी से पूछा जाता है की भई आपने यह सब किया कैसे आपने इतना बड़ा निभाया तो गांदी जी पते क्या बताया गांदी जी ने जो है लोईस फिशर को ही वह बताते हैं कैसा नहीं था कि मैं डिसाइड करा एक दिन बैटके कि हाँ भई मैं तो सिर्फ चंपारन गया था उन भुले भाले फार्मर्स की मदद करने के लिए मुझे नहीं पता था कि वह चीज इतनी बड़ा एक एफेक्ट लेकर आएगी हमारे पूरा कंट्री के उपशरीय कहते हैं कि गांदे जी की पॉलेटिक्स थी न वह यह अप्स्त्रय आइडिया बालि इस को है कि अप्ट्राइक बाते कि देंगे बाते शू करें लौजो पैसा वापस जो गरा दिया कि इंकी लाइफ ठोड़ी अची बना पाए अब लास्ट में राजींद प्रसाद जी का नाम जब आपने इतनी बार चाप्टर में पढ़ा है तो राजींद प्रसाद जी के द्वारा भी बताईगे कुछ बात है आपके चाप्टर में लास्ट में तब चार्ज फिर एंड्यूस मिलने आते है गांधी जी को और वो फिजी आइलेंड जा रहे थे अपनी ड्यूटी पे तो वो गांधी जी को कहते है अगर आप चाहो तो मैं हां रुक जाओंगा आपके मदद करने के लिए चंपारन केस में तो बाकी लॉयर्स चाहते थे कि हा अधियाफ लड़ाई है यह में सेल्फ रिलायंट होंके आत्म निर्भर होंके खुद जीतनी पड़ेगी हमें एक अंग्रेश पर डिपेंड नहीं होना है कि हम एंड्यूस पर डिपेंड हो कि यह हमारे साथ होंगे तो हम जीतेंगे तो राजेंगर प्रसाद कहते हैं कि गा आपका कम्प्रीट होता है इंटायर आपको इवेंट समझ में आ चुके हैं कैसे गांदी जी ने जो शुरू हुआ था उनका सलसला कॉंग्रेस की जो एसेंबली में गए ते वहां से उन्होंने कैसे जो है चंपारन के पीजिंस को जो है इंसाफ दिलाया कैसे उनकी लाइफ ठीक है तो उसकी फोटो में अप्लोड कर दूंगी इंस्टाग्राम पी और में पिंड कॉमेंट में भी जो है आप देखना यह पूरी इवेंट काई पर कंफ्यूजिंग होता है गांदी जी बहुत सारी जगाओं पे गए है ना तो मैंने ग्राफ सा बना दिया है माइंड म जहां पर मैंने सबी question answers को पढ़ा दिया है और बाकी chapters को भी ऐसा ही detailed and जो है मज़िदार तरीके से पढ़ा दिया तो मैं चलती हूँ Hello everyone welcome to the channel I am Simran Sahani and आज मैं आपको पढ़ाओंगी हमारी flamingo book का सबसे लेंदी chapter poets and pancakes और कुछ ही देर में ये बन जाएगा तुमारी flamingo book में से सबसे interesting chapter क्योंकि आज आप जानने वाले हो एक फिल्मी दुनिया के बारे में हम लोग जो है फिल्मों को बहुत पसंद करते हैं फिल्में देख रहा हमारे लिए हमारी life का most important part में से होता है तो आज आप जानोगे कि यह जो फिल्में बनने शुरू हुई जो studios होते थे जहां पर shooting होती थी आजकाल तो बहुत technology advanced हो गई है जब पहले जबाने में जब शुरू आती समय था तो studios कैसे हुआ करते थे उन studios के अंदर का culture कैसे हुआ करता था वहां पर make up कैसे होता था वहां पर लोग लिखते कैसे थे scripts को और वहां पर क्या क्या लोगों के बीच में कैसे relationship रहते थे कौन किसका दोस्त होता था कौन किसका दुश्मन होता था कौन किसके साथ क्या करता था कौन कहां बैठके चाहे कॉफी पीता था तो पूरा फिल्मी स्टूडियो का एक महौल आप जानने वाले हो इस चैप्टर के थू और इस चैप्टर कर ये पूरा फिल्मी महौल हमें बताने वाले हमरे राइटर जिनका नाम है असोका मित्रन इन्होंने लिखी एक किताब जिसका नाम है माई इयर्स विद बॉस अब इनके बॉस कौन है इनके बॉस है एस एस वासन जी जिन्होंने जो है खोला था जैमिनाई स्टूडियो से एक बहुत ही रेनोन स्टूडियो फिल्म मेकिंग का शुरुवाती दौर में ह अगबार में से निकालते थे फिल्म इंडस्ट्री से ठीटर से रिलेटे जो भी खबले होती थे उसे चिप्तकाते थे फाइल में एक कमरा था बहुत सारी खिर्क्यों वह था इनका ओफिस तो यह बहां बैठके पूरे ओफिस को सब कुछ जो अब्जर्व करते तो ही इस व बताते है दो चीजे तो सबसे जादा चलती थी हमारे स्टूडियो में एक पोयर्ट का आना जाना दूसरा पैंकेक का ऊपने के खाने वाला पैंकेक नहीं है तो पैंकेक है फेस पे लगाने वाला पाउडर जिससे मेकप किया जाता है तो गरे वो ट्रक भर-बर के हमारी पैंकेक ब्रैंड का नहीं है जैसे आजकल बड़े अलग लग नेम्स के ब्रैंड आरहे है वैसे ही पैंकेक एक ब्रैंड नेम था बहुत बड़ी-बड़ी हिरोईनों ने जैसे विजनती माला और गरिटा गार्बो उन सब ने पैंकेक मेक ब्रैंड को यूज किया है बट उनका मेक अप करा जाता था हर एक सेलेबलिटी का हर एक एक अक्र का एक्क्रिस का इन दा मेक-अप रूम अब मेक-अप चलते है हम अपने जैमिनाई स्टूढियो का जो मेक-प रूम था जो कहां पर वे सिच्वेटे था एक ब्रिटिशर के जो है स्टेवल के ओपर स्टेवल के ओते जहापे गुड़े रहते हैं तो वो जो ब्रिटिशर था उसका नाम था मेकप रूम बिल्कुल एक हेयर कटिंग सलून जैसा लगता था हर तरफ लाइटे जैल रखी होती थी बलब वली लाइटे जिनमें से बहुत गर्मी निकलती थी और वहां बैटके बैटके पेचारी एक्ट्रिस हर समय अपने मेकप कराते थे और भाई मेकप वाले उनको पैंक में अक्टर एक्ट्रिस और जेलते हैं जो यह गरम गरम लाइटों में से आरी होते तो उन्हें वह बहुत मुश्किल काम लगता है कि गर्मी जेलना ऐसे काटून सा बन जाना क्योंकि उस समाने में जादा शूटिंग ना इंडोर सी हुआ करती थी तो वह कहते थे हमारे सार अगरी होते थे पूरी प्रॉपर लाइट्मिंग वगेरा वैसा ही मेंक अब जो यह मेकप रूम था उसमें बहुत साथे स्टाफ काम करते हों। तो चलो तो मैं फिल्म दुनिया की मेंकट स्टाफ के बारे में बताता हूं। तो मेंक रूम का जो पूरा का पूरा स्टाफ उसमें चलती थी national integration now what is national integration जैसे आप देखते हो भाई हमारे इंडिया में क्या है we are unity in diversity जब भी आप हमारी Republic Day की parade देखते हो तो आप देखते हो ना हम सब कितने cultures को अपने प्रेजेंट करते हैं हम बहुत होते हैं हमारी यह तो अलगी culture है इतने सारे हम सब साथ में इंडिया पर दिखाई जाने शुरू हुई कि सब स्टेट को मिलके रहना चाहिए culture को हमारे यह बहुत पहले से चलता था हमारे यह का जो सबसे पहले उनके मेकप रूम के स्टाफ में कौन था एक बंगाली था वह बहुत जादा फेमस होगे तो वह चले गए उनके बाद एक महराश्च्वन आगए वह एड डेपार्टमेंट है वह मेकप डिपार्टमेंट के उसके बाद में कंडर लोग थे आंदर प्रदेश के मेकप के उसके मेकप बसटेंट इसमें चलती इए हरार की मतलब सब अपने अपने लेवल के सबसें काम के गए जैसे जो एक डीवले मेरों को करते है उनका जो निशे आते थे फिर वह साइड रोल्ला अप् hip अब होती फिरैंटि आती थी हमारी जैमने इस्तुडियो के गेंप परीम कें से ओफिस बॉय सेने तो ऑफिस भॉय है जो बने सुटेंगाने चालिस साल गाया आदमी बहुत है उसका काम क्या होता था जब भी हुटन होती थी वो एक बाल्टी में बहुत सारा पैंकेक मिक्स करता था उसे घुलता था और सारे क्राउड के फेस पे जो है उसको पोत देता था जिससे वो भी जो है चमकने लग जाए लाइटों के अंदर अब वो कहते है ऑफिस बॉय का ना भाही कुछ लोग होते हैं नामनी जिंदगी से परशान और उसमें वो अपनी गलतीतों मानेंगे नहीं दूसरों पर नाम लगाते हैं यह उसमें से एक है ऑफिस बॉय जो है यहां पर आया था जैमिना स्टूडियो में बहुत बड़े-बड़े ड्रीम्स लेकर की भाही मैं राइचर बनुगा भाही मैं डारेक्टर बट अनफोचुनेटली ओफिस बॉय के तो पूही भी यह सपने पूरे नहीं हो पाते हैं अब जब इसके यह सपने पूरे नहीं होए तो इसने अपने पूरे ना होने का इंजाम डाल दिया जैमिना स्टूडियो के नंबर टू पे आने वाले इंसान के उपर जिनका नाम सब्सक्राइब को था मंगलम सुबू कॉन है बहुत ही प्यारे बहुत ही अच्छे इंसान है यह ना जो जैमिना स्टूडियों उसमें दो नंबर पर यानि कि पहले नंबर पे तो बहुत हो गया से इस वासन उनसे अगले आते हैं यानिकि बहुत पावर हैं इनके पास आगे नहीं कल गया क्या टैलेंट है मैं मैं लिखू इससे बढ़िया पोयम तो मैं अच्छा स्क्रीन राइटर हो क्या ही इसके पास टैलेंट में बस यह तो जो है ना इसको ऐसी ही आगे बढ़ गया अब वह ऐसे ऐसे बैट बैट के ऑफिस बॉय हमारे ऑथर जब भी करें मेरा क्यों दिमाग खराब करता रहे तो और वह कहते हैं इसा निया कि खाली ऑफिस बोई सब लोग मेरे पास आखे मुझे कोई और चला देते हैं क्योंकि सबको लगता है कि मैं करी ही क्या रहूं मेरे काम की वैल्यू ही क्या है अकबार में से चाट-चाट के खबरे ही बहुत कुछ जानना है हमें शुबू जी के बारे में और पढ़ते हैं तो शुबू जी जो है वह कहता है कि वैसे तो इनके जमाने में भी नहीं बहुत डिफिकल्टीज देखी ती तब भाईया जेमिना स्टूडियो और यह स्टूडियो अगया जब यह आये यहां पर नामन है तो उस समय पे इनको जो है बहुत सादा रिस्पेक्ट मिली बाई अधर पीपल यह इनके लिए ड्वांटेज रही है शुबू जी ने अपनी लाइफ में और वह बहुत बढ़िया डायरेक्टर है स्क्रीन राइटर है पोईट है अब डायरेक्टर देखो भाई यह शुबू जी कैसे है यह ऐसे डायरेक्टर है कि कोई भी सीन हो अगर कोई डायरेक्टर को समन में ना रहो यह जाके बताते वह एक्जामपल देते हैं इस टेलर मेड फॉर फिल्म मतलब जैसे टेलर कपड़ा बनाता है बढ़या फिटिंगा बनाता है यह कोई फिल्म करो चूहए की और तहीं हो रही है और उस लडाईमें शुछे ने ताइगरेस तो तो ऑना फूसको चुहे ने अगर तो चौदा बार दुबारा सीन बता देंगे इतने माइन से क्रियेटिव है शुबू जी फिर भी चिरता आई है और इनकी सच्छी में भी बहुत सारी अचीवमेंट्स है जैसे की अब रीड कर लो यहां पर इंपोर्टेंट है अगर दिख रहा हो तो वरना मैं तुम्ह प्रवाइट करी रही हूं वहां से पढ़ लेना तो शुबू जी डायरेक्टर तो ही अच्छे बहुत अच्छे नॉवल राइटर भी है बहुत बढ़िया पोएट भी कहते हैं जो लोगों को समन्ना है वैसे ही बहुत मुश्किल पोएम भी लिख सकते है सुबू जी कुछ थेलाना मोहनमबल ठीक है यह बहुत फेमस जो है एक नॉवल है और इन्होंने काफी बार जो है अलग लग सीन्स को रीक्रियेट कर रहे हैं अब यह एक्टर भी कोई कम नहीं थे यह किसी अगर सीन में एक्ट कर देना तो भाही जो मेन अक्टर था उसको वह फीका पर जाता यह बहुत चैरे टेबल पर संथे कभी किसी को नहीं कहते थे मेरे घर क्यों रुक रहे हो या उससे पैसे मांगे या उससे कए तो मिहां फ्री फंड का खारे हो नहीं बहुत ही देल के अच्छे इंसान थे और उन्हें पता भी नहीं चलता था लोग उनके घर रहे हैं कि उन बहुत हैं अब जो है यह है पूरे ऑफिस पर सेकेंड सिकेंर बहुत है और सटॉरी डेपर्टमेंट में काम करते हैं सटॉरी डेपर्टियशक ऑठावर चेन है नहीं होता एक बारी क्या होता है एक एक अख्रेस थी वह जो अख्रेस भी नाई-जाए बनी थी बहुत संदर लिएग फिलियुल ऑफ यह गाओ से आई थी अगरिए मगार कुछ होगए बाहिया सेट ब कीश्लाने लगती बाइड चुला रही होती है वह इतन्ह अख्रेस कि रहे है यह कि यह tape recorder on कर देता है और उसकी पूरी चिक चलाट को record कर देता है जैसी वो चुपोती है tape recorder on कर देता है और जब वो अपनी छीखना चिलाना सुनती है live सब के सामने उसे बहुत शरम आ जाती है और वो भाग जाती है studio से जमिनाय वालों के career acting अपना छोड़ देती है सब कुछ वो अपने घर चली जाती है उसे इतनी शरमादत है तो इस तरीके से यह lawyer साब ने क्या करा यह legal advisor ने क्या करा career ही खराब कर दिया बेचारी नहीं वेली actress का ठीक है अब वैसे ही जो lawyer था इनने एकाद बार पिच्चरी भी डिरेक्ट करी थी चली नहीं वह बहुत नुक्सान हो ग पार्टमेंट के लोग हो गये जितने भी हमारी स्टूडियो के लोग थे हम पैंते थे धोती कुरता वाइट कलर का कॉटन का समझ लो आप गांधी जी जो गांधी वाले लोग थे हम वैसे कपड़े पैंते थे बट यह हमारे जैसे नहीं था यह बहुत लॉजिकल इंसान थ किसी को बुरा लग या ना लग इसे फरकनी परता तो यह काले रंगा सूट बूट पेंट के रहता था खंडु अलग देखता था में वो हमें बताते हैं कि हमारा जो जैमिनेस रोडियो है और उसका जो कैफे है वो अड़ा है बहुत बड़े-बड़े हम पोएट्स का राइटर्स का सब यहां आते हैं और कॉफी पीते और गपे मारते हैं कौन-कौन से बड़ी-बड़े पोएट नाम याद रख लो स्वां कराने में और कॉंग्रेस की तरफ से प्रोइबिशन रूल चल रहा था यानि कि ऐसे लोग आपस में बहार आपके यह से मिल नहीं सकते हैं बात्चीत नहीं कर सकते हैं और एसे गुरूप बनांके पार्टी नहीं कर सकते हैं तो हमारे लिए tapping coffee पीते हुउ हुआ हुई बहु अपने लाइफ में तब ही तो बड़ीया बड़ीया पोयम लिख पाएंगे स्टोरीज लिख पाएंगे तो हम सब सिंपल लोग थे सारे हमारे आपके पोयट और सबसे जादा तो हम लोग गांदी जी को ज़रूर मानते थे हमारे जादो कुछ नादा नहीं था पोयट लोगों का सिर्फ और सिर्फ हम गांदी जी की बताईवी बातों को मानते थे खादी का कुर्ता खादी की धोती बग्यारा पहनते थे और एक चीज और हमारे जेमेनाय स्टूडियों में चलती थी एकनॉमिक्स वाले बच्चों को भी पता होगा जिनने नहीं पता है मैं बताती हूं क्योंकि पूरा चेक्टर पढ़ाती रहती हूं तो बस शॉट में बताऊंगी जिससे ऐसा ना हो कि तुम को दीदी पॉलिटिकल जैन्स भी पढ़ाने लगे तो कम्यूनिसम होती है पॉल अपना घर खरीदो अपनी बिल्डिंग बनाओ अपना फारम खरीद लो वहां पर कोई जो मर्जी होगा है ना बट कम्यूनिसम में क्या होता है सब कुछ एक कंट्री अगर कम्यूनिसम पर चलती है तो वहां पर जो भी चीज होगी लैंड होगा कोई बीचीज होगी इंडस फार्मर काम कर रहे हैं उन सब का बटवार हो जागा ठीक है बदस कर रहें बीस करें पचास करें इस टाइप का सिस्टम होता है किसी पर अपना प्राइवेट घर नहीं होता सरकार कदिया वह घर होता है सरकार सबसिटी देगी सरकार बच्चों की पढ़ाई का खर्चा यह चलता था कम्यों और अमेरिका में हमीशा से चलता है क्यापिड़ीज़म जहां प्राइवेट जो है चीज़े अलावड होती है तो यह कम्यों जादा लोग थे इनके जैमिना स्थूडियो में भी हां के लोगों को भी अच्छा नहीं लगता था और इंते यह बाते चलत जो अपने घरवालों को भी मार दी और अपने पेरिंट्स को भी मार थी तो इनके यहां पर वैसे politics से कोई नादा नहीं था बड़ कम्यूनिसम को क्या मांते थे चीसर DAVID यहां ले में जाल सब्सक्राप और दो सब्सक्राइब करें记彦 कम अपने सेображ सब्सक्राइब जो जा जाते हैं यह पे देखा यह जो अंग्रेश थे हमारे डोपलेश करते हैं यहां पर हमारे इंडिया में एक साउठ इंडिया में आके दोपले बहुत जाए गते जौट मध्याय एक फोग तन फैक्टर दोनों को याद रखना वो एक उन प्लेश का मेसेज तो सिंपल होता थ थी और हम लोगों ने भी इनसे एकाथ सीन कॉपी करें जैसे एक सफेद पर्दा लगाती थे साथ में आदमी बजा रहा हुता तो सुरज निकलने का टाइम हमने भी इनसे काफे कुछ चीज़े कॉपी करनी शुरू कर दी और सीखा मतलब इंस्पिरेशन ली इनसे एमारे वाल होता वादे कि उनसे गपे मारने में तो चलता अब बात में इनको पता चलता है कि यह मॉरल रियार्मेंट वाली कौन थे यह एंटी कम्यूनिस लोग थे जो भी प्लिय होता था वो कम्यूनिजम के खिलाफ कोई ना कोई उसमें अंद्रूनी मैसेज देते थे तो तब हमारे अच्छा जी हमारे बॉस भी एंटी कम्यूनिस्ट है उन्हें भी कम्यूनिजम पसंद नहीं से दिवासन जी को भी और यह मॉरल रियार्मेंट वाली एंटी कम्यूनिस मूवमेंट है तो इसलिए इन्हों ने हमारे यहां पे बुला लिया स्टूडियों में इनको जिससे य लगलग पोईट्स के बारे में अब क्या होता है भाई को कहते है मारे वाली तो चली गए अब फिर से हमारे आके बड़े-बड़े बॉस के फोन खटकने शुरू हो जाते हैं अब बात चलती है क्या में बोला जाता है स्टेज खाली कर दो पोडियम लगा दो माइक लगा द जन आ रहे हैं कीट्स आरे वो जॉन कीट्स की फिंग ऑफ ब्यूटी वो सोचते हैं ये लोग वह आ रहे हैं बड़े कंफ्यूस कौन आ रहे हैं फिर इन्हें दहिंदू अकबार के कुछ एडिटर से पता चला कि नई भाईया कोई एडिटर आ रहे हैं इनके या ठीक है तो वही हमारे ऑथर उनको बहुत हमारे जो वो थे ना बहुत इनके आगे एसेस वासन ने बड़ी आसी वेलकम स्पीच देते हैं इनको और वो जो है फिर आते हैं पंगे बंगे लगा रखी हो थे क्योंकि उन्हें अंग्री इसको बहुत गर्मी लगी लगी कि ना बल्यासा उ स्पेंस खतम हो जागा चैप्टर का वो बैठ के जो है अपना सारे गाउन वाले और हम भी सुन रहा था मैं भी सुन रहा था वह पर पोएट ने जो भी स्पीच बोली ना उनने जो भी बोला हमें कुछ समझ में ने आया उसकी एक्सेंट इंग्लिश की थी उसमें बस मुझ कि यह जो पोएट है यह इंडिया में क्या आखिर कहने के आये थे वहां की जो पॉब्लिक थी वह समझ नहीं सकती थी किया परपस थाने का तो हमारे पोएट की ना जो है हमारे ऑथर को काफी बढ़े लंबे समय बाद इनका यह जो कंप्यूजन है क्लियर होगा कि वह पोए चाफ है देखो यह नंतलिजन लोगए सबॉट है इसे अंधर तो ना जैसेदी लोग दोपहां कि दो पीद्द ऑना ना बहुत हीं इस सबर जिन आंदर rbell दौन जो बन सकता है क्यों कि हम र famouslyId हम उलत मिलता एक दिन में अगबार देख रहा था, तो अगबार में मैंने एक इस्तिहार देखा, एक short story competition चल रहा था, Encounter magazine वालों ने वो करवा रखा था, आते हैं ना, short story competition हमारे भी newspaper में, essay competition, बच्चे पाटी से पेट करते हैं, वो करें short story competition, the authors को invite कर रखा था, Encounter magazine एक famous magazine की तरफ से, तो मैंने का चलो भाई, मैं भी लिखके भेदीता हूं story पर फिर इन होने का पैसे खर्चोंगे, story लिखके भीजने में stamp भी लगेगा, post करने भी पैसे लगेंगे, envelope में रखे, तो पहले देखा हूं, Encounter magazine है, कौन सी, कोई नामी magazine है, फाइदा भी एज में story लगाने का, तो कहने मैं गया भाई है, British Council की library, लाइबरेडी में जाके मैंने ढूंडी book, वो magazine ढूंडी, Encounter magazine, जाते सार मुझे Encounter magazine मिल गई, और जैसी कहने मैंने Encounter magazine देखी और उसका Encounter magazine को जो एडिटर था, उसका नाम दिखा, मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया, मैंने का मेरा तो बिछलावा भाई मिल गया मेरे को, एडिटर कौन था, एडिटर वो ही poet था, जो poet कुछ सब में पहले उनके Gemini Studio में speech देने आया था, जिसकी speech किसी के पले नहीं पड़ी थी, अब बताती हूँ वो poet कौन थे, वो poet थे, Stephen Spender, इनकी एक poem भी थी, आपकी book के अंदर एलिमेंटरी स्कूल क्लास्टों में असलम, अब वो डिलेट हो गई तुमारे ठीक है, तो वो थे Stephen Spender, जो speech देने के लिए थे, जिनकी speech किसी को समझ नहीं आई थी, उनी Stephen Spender की एक magazine है, उसका नाम है The Encounter, उसका contest चल रहा था, तो जब यह देखते हैं न, अरे भाई है, यह Stephen Spender की magazine का contest है, कह रहे मैंने का, अरे यह तो बिलकुल ही वो हो गया, मेरा भाई मिल गया परदेश में मेरे को, अब मुझे बड़ी खुशी होएगी, कि इनके लिए मैं अपनी story लिखके भेजूगा, बस फिर वो कहते हैं मैं बहुत बुड़ा हो गया हूं, अब और आगे बड़ जाओ, उनकी life में, वो रेटायर भी हो चुक है, अब मैं जैमिराय स्टूडियो में काम भी नहीं करता हूं, अब मैं ऐसी अपनी life मजे से जी रहा हूं, ठीक है, कभी भी रास्ते पे गूमते वे कोई भी चीज सेल पे मिल रही होती है, तो उसे खडीदे में बहुत इंट्रेस जाथा हूं, क् और जाले डीक है, मैं ने देखा एक जगा पे बहुत सारे बुक्स बिल रही है, और उन बुक्स पे लग रही ही थी सेल, वह वह अनही क्यों करता हूं, जब ये स्टूडें पे लग रही है, तो उनहोंने जाके वह बुक बुक थी जो भी खाडीद लो, ऑगिसे तो उस अब वो बुक देखते ही जो उनकी लाइफ की बहुत बड़ी मिस्ट्री थी, उस पे से परदा हट जागा, क्या मिस्ट्री थी उनकी लाइफ की बताओ मुझे, क्या मिस्ट्री थी, यह मिस्ट्री थी, कि वो पोयाट स्पीच की उदे ने आया था भाई साफ, Stephen Spender क्यों आया तो यह बुक देखते हैं और उस बुक में The God That Failed में किसकी कहानिया आपको यहां के देखो दिख भी लिए होगी Why Sixth Grade Writer Rejected Communism तो भाई यह स्टीफ एं स्पेंडर जी और बाकी पाच राइटर और थे रेड़ कर लो बुक पे नाम लिखा हुआ है अच्छे से स्क्रीनशट लिख कर लो अच्छे से यह पाच राइटर छे राइटर जो थे यह पहले Communism को Follow करते तो उसे बहुत अच्छा मानते थे फिर इने Communism कमिया लगने लगी Communism इने अच्छा नहीं लगा तो यह Communism को छोड़ देते हैं और वापस आ जाते हैं दूसरी आइडोलोजी की तरफ तो तब यह किताब लिखते हैं और बताते हैं लोगों को क्यों कम्यूनिजम अच्छा नहीं है तो दगॉड डाट फेंड मतलब क्या है यह गौड किसको कह रहे हैं यहां पे ठीक है तो फिर इन्हें समय अच्छा वई यह सारा कम्यूनिजम का मांजरा चला था मेरे जैमनाई स्टूडियो में है पहले आई मौरल रियार्मेंट आर्मी बॉस ने बुलाई थी वह भी अंटी कम्यूनिस्ट है अब यह जो उस दना के स्पीच दे रहे थे ना वह भी अंटी कम्यूनिस्ट ही होगी और सिंपल चैप्टर यहां पर उता है खतम क्योंकि जो इनकी लाइफ का एक रास था वो जो है कन्फ्यूजन था वो क्लियर हो गया अब तुमारे भी सारे कन्फ्यूजन क्लियर हो गये देखा कितना असान चैप्टर था पोएट्स एंड पैंकेक तो पैंकेक के पारे में पहले पड़ा हमने में मेकप डेपार्टमेंट मेकप करने वाले लोग ऑफिस बॉय उसकी लाइफ के दुख्रे शुबुजी पोएट आ गए हमारे फिर हमने जो है मौरल रियार्मिंट आर्मी देखी और पोएट स्टीफन स्पेंडर का रास देखा और रास पेसे परदा उठते वे देखा और ख पराऊंगी आपको फ्लिमिंगो का चैप्टर दी इंटर्व्यू तो भाई आज कल के हमारी जैसे दमाने के बच्चों को जहां हम यूट्यूब इता चलाते हैं यूट्यूब पे पॉड्कास सुनते हैं इंटर्व्यू दिखते हैं तो ये चैप्टर पढ़के बहुत अच जैसे कहते हैं हर चीज की कमया होती है अच्छाया होती है तो वैसे ही इंटर्व्यूज को लेकर जो भी व्यूज है सोसाइटी में वह हम सुनेंगे अब यह मत सबच ना कि इंटर्व्यूज का सिलसिला अभी शुरू हुआ है आज से लगभग मानलो 130 साल पहने से जैसे बहुत सारे लोगों ने आमगास लोगो ने जो है इंटर्व्यूज पड़े हैं तो नई बात नहीं है कि आज सक कर बात Ciao है और बहूत जबाने Bahn जो इंटरवियु के support में नहीं और वो कहते हैं कि इंटरवियू जो है बिलकूल सही चीज नहीं है कि आदमी का उनको image कई by खराप कर देता है और जो है उनकी गलत image बना देता है कुछ लोग interviewing को ऐसे समझते हैं कि वह सही चीज नहीं है इन फैक कई पुराने जमानों में ऐसी बात भी चलती थी आपके इस इंटर्वीव चाप्रे में बता रखा है कि फोटोग्राफ खीशने को भी सही नहीं कहा जाता था फोटोग्राफ किसी खीशने का मतलब होता था प्रिमिटिव कल्चरस में यह बिलीफ थी कि किसी की फोटोखीशनों मतलब आप उसकी आत्मा जो है वो ले जा रही हो उसके पास से फोटो खीशने तक को ऐसा सोचा जाता था तो इंटर्वियू आज भी होते हैं पहले भी होते थे तो कुछ लोग इंटर्वियू को बहुत अच्छा मानते हैं कहते हैं बहुत बढ़िया है एक कला है एकाठ है और कुछ लोग मानते कि इंटर्वियू जबरदस् वह जवाब देना है तो इसलिए तेरस सं गेन्टर्वार तो गड़ी में मुझने इंटर्वियूं को पारिक है तो और में हम जानेगे उन लोगों के पारी में जिनने इंटर्वियू पसंत नहीं है ठीक है तो सबसे पहले आपको बता रहा है व्याइस नाई पॉल्ड का सोच इंटेवियूस पर वे ये वे नायपॉल एक बहुत फेमस इंडियन है ठीक है ये एक ज़र्नलिस्ट है और इनहें जो है परसंडली इन्डूरी इंटेवियू नहीं पसंड लिए ये किया वे इंटर्वियू के लिए लिक्रेंग री inferior कर लो He feels that some people are wounded by interviews and lose a part of themselves यानि कि वो कहते हैं कुछ लोगों को wound मतलब होता है चोट लगना कुछ लोगों को interview से गहरी चोट लग जाती है और जो है वो अपने अपका अपनी अंदर का एक पार्ट को देते है इसका अगर detail मतलब मैं आपको बता हूँ तो देखो कई बार interview में ऐसे होता है कि सामने बैठे आपसे interview कुछ पूछ रहे है interview icon हो गया जो interview ले रहा है ठीक है जैसे हम गोगे जाना podcaster वैसे समलने आप तो interview icon जो interview ले रहा है ठीक है या interviewer कह सकते हो आप उसको तो भाई जो interview ले रहा होता है वो कुछ ऐसे सवाल पूछ लेता है जो सामने वाले को बुरे लग जाए वो कुछ ऐसा जवाब दे दे और लोग उसके बाने में कुछ गलत सोच बना ले जैसे आप से किसी ने सामने कोई पूछा कोई question तो आप जटपट उसका अंसर कर दोगे अब जटपट आंसर करने पर सोसाइटी में इमेज बन जाती या हो सकता है पर्सनली लोगों को आपका आंसर पसंद ना आए आप पर्सनली वो सब नहीं सोच तो एकदम से उस समय question पूछा आपने जवाब दे दिया तो इसलिए वो कहते हैं मेरे को इंटर्वी पसंद नहीं है इंटर्व्यू से कई बार लोगों की इमेज खराब होती है और वो खुद को ही खो देते हैं और चोट पोजाते हैं आप फेमस राइटर है इनको तो भाईया हॉरर था इंटर्व्यू का बहुत सब्सक्राइब दोस्तों से भी नहीं जादा मतलब रखते थे इन्हें वो लोग भी पसंद नहीं तो यह दूर भागते थे लाइम लाइट से इन्हें यह सब पसंद नहीं था तो फिर लोग इन इनको नराज होते थे कि भाई यह तो तुम्हारा काम है न तुम राइटर हो तो इंटर्व्यू दोगे लोग तुम्हें जानेंगे कैसे ओटोग्राफ तुम्हें देना पड़ेगा तो लुइस कैरल फिर भी ऐसा नहीं करते थे वह ना इंटर्व्यू देते थे और आपनी नेक्स्ट बुक इतनी बढ़या लिखते थे कि लोग फैन अपने आप हो जाते थे तो इन्हें भी इंटर्व्यू नहीं पसंता थर्ड आपको बता रखा है मोगली जंगल बुक के राइटर जंगल जंगल पार्ट चलिये वाले के राइटर रुडियर्ड के बारे में इनक पूरा दिन खराब हो गया, दो रपोर्टर जाए थे हमारे इंटर्व्यू लेने, उनकी वाज़ासे को मेरे हस्बंट ने बूला जब हमारा इंटर्व्यू लेने आए मेरे हस्बंट का यांधी कि रुडियर्ड के प्लिंग ने डो जो अपी रेपोर्टर इंटर्व्यू है ते उनने क्या बोला कि इंटर्व्यू कुछ की लेक्व नवा है इंटर्व्यू के इंटर्विू से कम नहीं है। किसी को पीत है। उसको और को क्सी एंटर्वियू उसको 7 am भूर को जाये मारम्य घुट है। ऐसा किसी को भीजिकली हश्रण कर बना सा नयुक्त वो ही जाके किसी का interview मांगेगा तो वो interview को क्या मानते थे Rudyard Kapling ये वाली लाइन पढ़ लो Rudyard Kapling says that immoral है interview मतलब अच्छा काम नहीं interview लेना Crime है एक interview, assault है एक interview और ये जो है punishment होनी चाहिए एक interview लेने के लिए सिफ कोई कायर ही होगा जो लोगों के पाथ जाके interview मांगेगा ऐसी ऐसी बाते इंटर्व्य के लिए कहते थे बट थोड़ी सी हिपोक्रेसी करी इन्होंने ये सब बाते कहने के बाद इन्होंने खुद इंटर्व्यू लेने चले गए थे Mark Twain का तो ऐसे तो कहरो भई है कि इसी पर हमला है ये जान ले बहा interview लेना और खुद ही इन्होंने Mark Twain का interview ले लिया था next writer है हमारे H.G. Wells मेरे बहुत one of the favorite writers में से एक है क्योंकि इन्होंने बड़या बड़या किताबे लिखिया है वो movie न वार ओफ दे वर्ल्स time machine invisible man साब इन्होंने लेखिया है तो जो H.G. Wells जी है उनको तो भाई interviews लगते थे ordeal ordeal मतलब क्या वो जो आंट जैनिफर की life में और डील हमने वर्ट पढ़ा था ना तो नहीं पढ़ी है पोयम तो पल लेना और डील मतलब होता है बुरा वक्त बुरी चीज़े तो इन्हें interviews क्या लगते थे बहुत बुरी चीज़े बहुत बुरा वक्त लगता था इनको interview बट फिर भी इन्होंने बहुत बहुत सारे इंटर्व्यू लिए बहुत सारे लोगों के यह कहते थे इंटर्व्यू बुरा वक्त जैसे होते हैं बहुत सारे लोगों के इन्होंने खुद बेलो का विचार बताये गए हैं यह बहुत बड़ी राइटर इंटर्व्यू पर तो जो सौल बेलो है वो कहते हैं कि इंटर्व्यू मतलब होता है थम्प्रिंट्स और विंड पाइप यानि कि कोई विंड पाइप मतलब सास की नली को को अपने अंगूटिया से नहीं दब कि जो भी है इंटर्व्यू गलत हो सही हो पसंद हो नापसंद हो बट आज के प्रेजेंट वर्ल में अगर आपको लोगों के बारे में जानना है तो वह इंटर्व्यू के थ्रू ही जान सकते हो suppose करो आपके कोई बायस है आप किसी celebrity के fan हो sports person के हो कोई politician आपको पसंद है आप भी उनसे inspiration लेना चाहते हो तो क्या करते हो आप उनका interview देखते हो कि उनकी life में उन्होंने यह सब complete कैसे करा तो इसलिए यह जो reporter है उनका नाम क्या बता रखा है Dennis Brian Dennis Brian याद रखना वो कहते हैं कि इवन दो interview पर लोगों के जो भी विचार हो बट interview जो है आज के समय पे तुडेज वर्ल में बहुत बड़ा medium है communication का और जब कोई interview जो है interview लेता है suppose करो यह interviewer है इनके हाट में माई कैं यह नंकल से question पूछ रहेंगे एक celebrity है तो इस interviewer के हाट में बहुत ताकत होती है किसकी ताकत होती है जनता की आवास की कि जो भी question इनके fans इनसे पूछना चाते हैं अब हम सब थोड़ी जाएंगे अपने celebrity के पास fan के जिनको भी हम प्यार करते हैं उनसे question पूछना हमें गहां में लेंगे बट इनको तो मिल जाएंगे ना तो यह हमारे question पूछ लेते हैं तो यहां पे आपका part 1 complete होता है जहां आप interview से related सारी जानकरी जान चुके हो अब चलो क्यों ना अब interview अच्छे हैं बुरे हैं पढ़ लिया तो एक real interview अब हम देखने वाले हैं यह real interview हम देखेंगे एक बहुत नोन प्रोफेसर का जानकर नाम है Umberto Eco यह एटली की एक उनिवसिटी के बहुत नोन प्रोफेसर है और प्रोफेसर होने के साथ साथ भाई इनोंने क्या करा अपनी लाइफ में इनोने एक बुक लेख टाली अपनी लाइफ में इनोने एक बुक लिखी एक बहुत ही बड़िया mystery detective वाली नोवल लिखी उसका नाम था The Name of the Rose यह जो बुक थी इनकी हो गई super famous best seller बहुत बिकी इनकी यह बुक तो थे तो यह प्रोफेसर बट इनकी बुक बहुत चली बहुत बिकी और यह राइटर भी बन गए तो इसलिए इनका इंटर्व्यू लेने के लिए हमारे इंट्रव्यू में से जो हमारा हिंदू अकबार है उसके जो एक journalist है उनका नाम क्या है Mukund Panmanan तो उनका इंटर्व्यू लेने उमबर्टो एकोजी का इंटली वालो का जो है लेने जाते है Mukund Panmanan जी तो क्या बाती हुई क्या क्वेशन पूछे करें उनसे क्या उमबर्टो एकोजी ने जवाब दिया वो जान लेते हैं तो बाई उमबर्टो एको कौन है एक बरन का description याँ दख लो उमबर्टो एको कौन है प्रोफेसर है यूनिवर्स्टी में बोलोगा ना इन इटली छीक है इनका इंटर्व्यू लेने मुकुत परमधन गए है तो आपको वस याद रखना है साइन्स के है साइन्स होते है जैसे आफने देख और रोड बेला होता है हर चीज का में जो भी हम कुछ word बोलते हूं के कुछ ना कुछ जैसे वो male और female का sign होता है हर सारी चीजों को हमारी धुनिया में sign बने उते हैं scions कि अधें उन्धंगा स्कूब करते हैं उन्हें बहुत सारी किताबें छीए बच्चों को पढ़ाने वाली भी प्रोफेसर है, कॉलेज में पढ़ाते थे, क्लासेज लेते थे, बट अपने खाली वकत में इन्होंने नॉवल लिखना शुरू कर दिया, और उनमें से ये एक नॉवल जो उन्होंने लिखी थी, 1980 में, जिसका नाम है The Name of the Rose, वो हो गए World Famous, तो इनका इंटर्व्यू लेने मुकुद पर्मनन जाते हैं, अब क्या बात करी, क्या करी, नहीं करी, वो सब में नहीं हाँ पर नोट्स फॉर्म में लिख दिया है, और वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा तुमें, इंस्साग्राम पे अप्लोड़ प्रोफेसर वाले थीसेस भी लिख लेते हो, और आप जो है भाईया, नोबल भी लिख लेते हो, so how do you manage all this, हम से तो भाईया, homework कंप्लीट नहीं होता, हम स्टुडें से तो homework से लेबस ही कंप्लीट नहीं हो रहा है, आज तक, आप इतना कुछ कैसे कर लेते हो, तो उमबर्ट को कहते हैं, मैं बताता हूँ, मेरा इंटरस्ट है philosophy में, मैं हूँ एक philosopher, तो भाई, जब मैं अपने बच्चों को पढ़ाता हूँ, college में जाके, या college की प्रोफेसर वाली, scholarly, कोई पढ़ाई की किताब लिखता हूँ, उसमें भी philosophy भरता हूँ, और जब मैं कोई novel लिखने बै लिखता हूँ, scholarly work, लिखता हूँ, कभी मन करता है, तो detective novel भी लिखता हूँ, मेरे लिए मैं कुछ अलग नहीं करता हूँ, तो वो कहते हैं, इसा काम हर कोई थोड़ी कर सकता है, not everyone can do this, वो कहते हैं, पर आप इतना कुछ manage के करते हूँ, फिर भी not everyone can do this, time तो चाहिए, यह फुरसत कहां से लाते हूँ, तो वो बताते हैं, मैं बताते हूँ, तो मेरे को फुरसत कैसे लाता हूँ, मैं time कहां से लाता हूँ, तो वो कहते हैं, देखो मेरी एक theory है, उसको मैं कहता हूँ, the theory of interstices, ठीक है, तो चलो theory of interstices समझते हैं, तो interstices को मतलब क्या कहते हैं, वो क कुछ टाइम होता है तो समय हम कुछ नहीं कर रहे होते हैं जैसे की सुभा सुभा जब आपकी स्कूल की बस आने वाली होती है यह आपकी व्यान आने वाली होती है और आप तयार हो के सॉक्षू पेंट के युनिफॉर्म पेंट के बैठे होते हो वेट कर रहे हो दस मिनट बा वो कहते हैं कि इसकी जगा में जो है इसा कोई समय मेरे पास होता है तो मैं उसमें परसनल वक करते हूं जैसे कि तुम इस समय तेखने की जगा जो काम अभी तुमारी तुम आपी तुम आप ली सबस्दा दरूरी है तुम क्या करो सुबा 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 एक चैप्टर पढ़ भाईया सुबा सुबा पढ़के जाने 10-minute की वीडियो है 20-minute की वीडियो टू-एक्स पर सुन ली तो यह तुमने इंटस्टाइस को यूज कर लिया कि जो तुमारी लाइफ में खाली जगा थी कि तुमारे को कुछ काम नहीं था करने के लिए तो उसको तुमने वेस नहीं क कि चला जाता हूं पड़ाया सुब भी पड़ाया सुब था पड़ा चाहरें सूब्स कर लेता हूं पन्हें काम फॉपरै यह जो अपने थी ड्優न सृइम को मैंनेजанд करता हूं क्यूंकि में यह तर चारी टाम करता हूं 126 में था buck गिम नहीं करसकता यह ठीं डैच इस diversity वो भी बड़ी फ्रेंडली टोन में लिखी है यह कैसे कुछ आर्टिफिशली आपने सोच समझ के लिखाए का कि नहीं ऐसा लिखता हूं कि बच्चों को पसंद में पढ़ने वाले यह आपका स्टाइल नाच्रली ऐसा है तो मुझे जब में कॉलिश में था ग्रेडुएशन म लिखना है यह प्रोजेक्ट वर्क जैसा होता है थी इस पूरा आपको उसमें टेस्ट करने होते हैं अलगलग बातों पर सब कुछ में कॉंक्लूजन लिखना होता है यह सम्मेंशन करना होता है तो वह कहने मेरे को एक डॉक्टोरल डिजर्शन मिला तो मैंने उसमें जो है वो उसको कहानी की फॉर्म में लेका, प्रिजेंट करें तो मेरे प्रोफेसर के प्रोफेसर के लिए प्राइस के लिए और मुझे बहुत जादा मुटिवेट करा कि आगे भी ऐसी लिखू और मुझे बहुत कहा कि यह बढ़ा स्टाइल है पड़ाई वाली श्कॉलरी बर्क ल उसको काट के लिख्व को अधे किताब लिखिंगे वाली कम से कम चारव 25 लिख्ए होंगी तो वह के लुक्यते हैं नई मैंने जो कोई भी आपको जानते हैं एक राइटर की तरह जानते हैं कि भाई यह तो आपको बुरा नहीं लगता कि लोग तो आपको सिर्फ एक प्रोफेसर की तरह नहीं तरह नहीं जी मुझे क्यों बुरा लगेगा मुझे अच्छा लगता है भाई लोग मुझे जान रहे हैं तो सकते तुमजे निइसे को8 लिखता हूं मैं वैसे सभास संडे बंडे लिखता हूं वैसे तो मैं अपने भाही जाता हूं कॉलेज जाता फॉर निटाहूं बॉक But to pay मूझे अच्छा लगता पर इन चलक करना छोब मैं में एक पर सकते लिकी सब तो जल्दी से लिख देता हूं तो अपनी नौवल लिखते थे अब अग दी एंड मुकुन पनमान उनसे उनकी नौवल पर बात करते हैं को पूसते ही जो आपकी नौवल है ना सर यह बहुत डिफिकल्ट है कोई असान भाशा की नौवल नहीं है यह तो आपको कैसे रखता है सी नौवल पर नहीं पसंद है कि भाई की लड़का है लड़की है मिले friendship हो गई शादी हो गई love stories ही पढ़ना पसंद है कुछ असान चीज़े पढ़ना पसंद है बट ऐसा नहीं है लोगों को मुश्किल चीज़ों में भी इंटरस्ट बन जाता है अगर वो अच्छी हों के जैसे मैं खुद मेर को देखके तो मैं क्या लगेगा मैं हर समय पढ़ता रहता हूं बट ऐसा नहीं है मैं अमेरिकन शोज जो आते हैं टीवी पर डिटेक्टिव वाले जैसे मियामी वोईस होगी और कुछ-कुछ मैं भी शाम को बैठके सब की तरह शोज देखता हूं तो ऐसा नहीं है कि हम कोई चीज लोगों को असान चीज ही पसंद होती है या लोग दो चीजों में अपना इंट्रस बिल्ड नहीं कर सकते हैं मेरी नौवल मुश्किल थी बट लोगों को अच्छी लगी तो उन्हों ने पड़ी अब लास्ट क्वेशन होता है मोकर्ण जी का कि लगते कि उरे उसमें मेडियुवल हिस्ट्री इंकलूट करे आप और इसलिए आपकी नौवल इतनी फेइमस होगी क्यों कहीं मेडियुवल हिस्ट्री गाली नौवल भाइवी लिए aham उसके नहीं है इते वल्याएं empath हों को आप अचांई जहां भी protocol का इंदें स्क्रिप्त जो आपने मेंशन करें यहां पे लोगों को इंट्रस्ट नहीं है यह सब पढ़ने में और उसने मुझे बद तीन सो कॉपी कर ड्वांस दिया मैं भी रखके घड़ लिया कोई बात नहीं बट फिर क्या हुआ लोगों को मेरी नॉवल इतनी पसंद आई कि भाई यह वर्ल्ड हो गई तो हम कुछ नहीं कह सकते कि कौन सी नॉवल किस बेसिस पे चलेगी यह लोगों के जंता की इंट्रस्ट के उपर बात है लगए अच्छी तो पढ़ लेंगे नहीं लगे तो मैं जादा इस पर सोच बिचार करता नहीं क्योंकि उन्हें अपना टाइम वेस्ट नहीं क लास्ट चैप्टर पढ़ेंगी फिल्मिंगों का गोइंग प्लेस सभी चैप्टर को पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्श प्लेलिस देख लो नोट्स के लिए इंसेगरा माइडी चेक कर लो आपर नोट्स भी है और जो है पॉर्टन कोशन की सीरीज भी लॉंच हो चुके मे आपको पढ़ाऊंगी आपकी फिल्मिंगो बुक का आखरी चैप्टर और सबसे बड़िया चैप्टर गोइंग प्लेस तो यह कहानी एक प्यारी सी बच्ची की जिसका नाम है सोफिया और भाई साब यह कुछ भी कर सकती है इसके दिमाग में है अपना है एक इमाजनरी वर इसकी इमाजनेशन वर्ल्ड है बहुत बहुति यह जो सोच रहे है उसको सच मान लेती है भाई अगर इसने सोच लिए जसन्ट बीवर इसका बॉइफ्रेंट है तो बहुत है और सबको बतावी दे हैं है तुम मुझे पागल मत समझो अगर इसने सोच लिए काईली जेनरी इसकी best friend बन गई और यह जा रही है उसके नए product के launch पे तो यह जा रही है तो में से मारा नहीं कर सकते हो तो इसकी imagination world में कुछ भी हो सकता है और यह अपने imagination world को proper असली जो है सच मानती है और उसको दिन भर जीती रहती है कि हाँ भाई मैं तो गई मिली इससे उससे मिली और सब को बताती है वैसे हम लुग का भी imagination world होता है बट वह अपने दिमांग में होता है अप लोगों को नहीं बताती है यह अपने imagination world की आशी कहानी बुनती है और सब को बताती है कि एक बारी को सामने वाली को भी लगता है कि काश कई यह सच तो नहीं भूल रही है तो आज हम जा करते हैं अपने इस amazing chapter को एक teenage लड़की की गाहनी जो अपनी film की lead heroine है और जिसका दिवाग में जो होता है वो वो accomplish कर सकती है ऐसी है हमारी यह प्यारी सी teenager बच्छी Sophie तो देखो होता क्या है यह दोनों जो Sophie अचा हावैसे हो ना क्या वाला इसकी life में यह भी school pass out करने वाली है और she belong to middle class family ठीक है तो इसका तैह है बिलकुल पक्का है कि यह और इसकी एक दोस्त है जैसे इनका school खतम होगा यह एक biscuit की factory में काम करने वाली है बट यह अपनी उस reality को नहीं मानती है यह इसके दमाग में रोज नहीं कहानी बनाती है और उसी की picture चला के उसी को जीती है तो now let begin to start होता है chapter की यह Sophie है यही प्यारी सी Sophie और यही प्यारी सी इसकी दोस्त जैंजी तो इसकी बढ़िया imagination के लिए सबसे पहले तो लाइक कर दो वीडियो को क्योंकि बहुत बढ़िया काहनी सुनाईगी आपको Sophie बहुत बढ़िया imagination है इसकी और बहुत कुछ सिखाने वाली है तो में Sophie मज़ा किया मज़ेदार interesting chapter है तो Sophie और यह जैंजी दोनों स्कूल से आरी है देखो प्यारी सी बची हमारी दोनों स्कूल से आरी है और गपे मार रही होती है एक दूसरे से घूमती फिर्थी आनी और यह Sophie जैंजी को कहती है जैंजी तुशी पता है मैं आपना बढ़नों देखोंगी से नहीं है में अपना बुटीक होता हिटर उतला फिर्ट इसके अपने हो सकता है तो टीट है तो झालो पेले किसी बूटीक पे मैनेजर बन जाओंगी वहां से पैसा जोड़ों गी कमाऊंगी जोड़ोंगी फिर अपना भूटीक खोल दूगी तो जैनसी तो यह अपने कहानिया बतारिया भूटीक खोलूंगी ऐसे खोलूंगी तो चलो देखते हैँ सोफी क से कहते हैं में सोब से बड़ी आइड गोलंगे अपने शहर का मेज़ें पर दांधा में गज़न जूँगी चैण थे तुम आने को तहीं से समझा रही है कि वहनी काम किरें तोасьb को अच्छा थीक काम करूगी मैं ना अक्ट्रस बन जाओगी तो यह सोची अपने आपको पूरा है पूरा स्टार्ट अप चला लिए अमने दिमाग ठीक है बस इसको किसी उसकी जरूरत हो कि फंड करते इसके ड्रीम को कोई पूरा इसका दिमाग बरा सेट है ठीक है तो यह उसको बोलती है तो कहते है यार ऐसा कुछ नहीं हो सकता तेरे पापा कहां मानेंगे ना वो तुझे बुटीक खोले देंगे ना वो तुझे अक्टरिस बने देंगे हमें बिसकिर फैक्टरी में काम करने है हमारी रियालेटी समझ तो जैंजी के जो पैर है वो जमीन पर है बट सोफी का दिमाग आसमान में है और उसको आसमान जैसी उचायों पर जाने और वहीं सोच है और यह से कोई जैन जी से कुछ भी बोलती रहा है नहीं होगा नहीं होगा है वैसे इसकी तरीका बढ़िया वैसे चैप्टर में लिखा ही है मैजिनेशन वर्ल्ड कुछ गलत है वो बताऊं कि आपको गलत बट इस दिमाग पर आप देखते हो एस्थाटिक लाइफ तो एस्थाटिक लाइफ होगी मेरी एकदम सुन ले तो मेरी भेंट अब यह बात कर जेकर जेकर यह वह अपने घर आजाता है इनके घर चलते हैं हम सड़क किनारे इसका घर आजाता है घर के बाहर खड़ी हुई है चल मैं तो जा अंकल खा रहा है खाना पीछे चोटा भाई है चोटे भाई का नामे डिरेक ठीक है वह बैठा हुआ है तो यह जैसी बोटीक खुलों के तो उसके बापा सुन लेते हैं अंकल कहते है बेटा कुछ पैसे आजा है तो हमारे लिए नया घर खरीद देना बोटीक से अच्छा त पापा इसा नेजर पाता अंकल को इसका चोटा भाई कहता है पैसे पेड़ पर उखते है तो सब इसका मजाग उड़ाते रहते हैं अब यह घर में देखती है अपने ड्रॉहिंग रूम को देखती है पूरे घर में धुआ था क्युक्कि जो है खाना बन रहा तो थो थूआ मेर को तो कुछ अलग करना कुछ रख्यूरियास करना तो इसे अच्छा नहीं लगता है वाँ पर खुटन मैसूस होती है तो यह सोस्ति है चलो में भाईया के बाद चल दूए इसका बड़ा भाई है उसका नाम है जियॉफ तो यह उसके कमरे में उससे बात करने चली जाती है ठीक है तो यह जियॉफ के कमरे में जाती है अब जियॉफ कौन है यह जानू जियॉफ इसका बड़ा भाई है और यह रोज शेहर जाता है यह एक गाड़ी का मेकैनिक है तो यह मेकैनिक की दुकान में न सीख रहा है अप्रेंटिस है तो वो जो हमारे मुकेश्ट का ड्रीम है वो हमारे जियोफ भाई के रियालिटी है तो दिमाग पर रखना इसको क्या पता एक्जाम में आ जाए ये पैरलल कुश्चन बनके ठीक है तो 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 हमारी सारी चैप्टर में हो जाएगी तो जियोफ जो है मेकानिक है यह रोज जाता है काफी देर लगती है इसको शेहर ज ली करता मुझे अपने लाइफ के बारे में कुछ नहीं बाता ता शह चला जाता है कि अपता इसी दोस्त हो इसको अपने यहां से बाहर निकलरा है बंबाहर शेहर बहर निकलता है को बहर निकलता है कृषब करने भोंग तरहां कितनी मेहनत करता है रोस कि अ में पहालन कि दुगान पर कुछ पैसे कमाने के लिए। न कि रहर गशी भालस साथ यह जाता होगा? रोज लोगों से मिलता होगा यह नहीं बतातँ है उनके बारे यह चाहती है कि यह और इसके भाई बंचे बेस्ट फ्रेंड और जाए घूमे फिरे मौच करें जाके नए नए लोगों से मिले इसके ड्रीम है कि भाई और मैं जो है अब यहां बंद आ रहा है जैसी यह सिटी चाता है तो यह भी एंजॉय करें लाइफ को मुझे अभी करो हम नहीं नहीं को देखें और एक्स्प्लोर करें अब इसका भाई ऐसा कुछ नहीं कहता है वह वेचारतर वो जॉब करते अब यह जाती है वह इस पर ध्यान मी दे रहा था अब इसको क्या करना है इसे अपने भाई के इंचन सीख कर दी है गप्पे मारने हैसे कि मेरा भाई बात निकला हूं इससे बोले मुझे लिए तो जाकर उसको कहती है मैं डैनी कैसी से मिली हूं आज अब डैनी कैसी कॉन है यह है च और Sophie का भाई के दैनी कैसी पूरे कम्रे में पोस्टर लगाने के दैनी कैसी का कट्टर फैन है हमारा बट बढ़िया वाला फैन है जी आफ तो यह उसको बोलती है मैं डैनी कैसी से मुली अब जी आफ ने छोड़ा बाइक का पात किया है अब आ गया कि वहीं कि वहीं किसी से मिली तो यह मैं तो यह थो हो आप अर्केट का एक दुकान मधी जगा हो अहां पर आप अधरी आपकेसा लग रहा था है यह कैसी पुछ नहीं है थे किया पूह कोछ ने ऐ भी आघा पर शो रहा था नगर आप करिश पीण बोल रहा था फै विल्कुल वैसी action में बात करी हमने एक दो मिनट बस वैसी मैं मिली उससे डानी कैसी सा आर्केड पर आजन करा कि कोई आर्केड की दुकान वाली जगा है यह रहे डानी कैसी जी और यह रही मैडम हमारी प्यारी सी सोफी इस अपने दिमांग में अमाजन कर लिया कि शाम को घर कि आके खरी-खरी सुन्दर सी और उसका वह बोलने का स्टाइल और उसके वह बाल और उसका वह एरिट्यूट ओमाइगाड यह सब वह इमाजन करती है अपने दिमांग में और हाथो हाथ भाई को स्टोरी लिखके पूरी प्रेजेंट कर देती है भाई मैं मिली उससे अब पाई भी डैनी केसी का फैन है तो भाई सुन रहा था बहुत देहां थे फिर वह कहता है बेंदु ने पापा को बता है अब पापा को कैया दो पापा भी वह बताऊंगी इतने मेस के पापा मूद हो कि आ जाते हैं उनका टीवी देखने का टाइम था तो पूरा परिवार प प्रेट पैठा है, अंकल बैठे एक एक इनसान को जानता हूं, वह फूट बाइब से मिले थे, क्या नाम है? तॉम भी कोई बहुत अच्छे फुटबॉलर है तो वो जो है इसको बोलता है जिए अपापा में डैनी कैसी की बात कर रहा हूं डैनी कैसी तो बहुत थोड़ा यंग है बच्छा नौ अभी इसके लाइस में बहुत डिस्ट्राक्शन आएंगे अमर्जिंग प्लेयर है अच् अभी इतना यंग है लाइफ में बहुत डिस्ट्राक्शन आएंगे कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ उन सब को डॉच करता तो बन जाएगा बढ़िया प्लेयर इतने में तब डिस्कॉशन करें कौन बढ़िया प्लेयर और वहां से सूफी मैडम कहती है वह आर्केट पी द क्या और भाई या के शुबार आप यहां है और क्या शेयलोगओ को यकीति हमी नहीं हूआ कि मैं और केसी से मिली यूँ तो ये डूबार रहा जाती यानि के जिआए बहुत बड़े फैने की टीम के अब जाके को कहती है दीया भाइया एक बात बताओं तुम्हार को पाप बना और पाप तो करते है कि मेरा मर्ण करेंगे वो की बात हुगी तब ही तो करें क्यूं करें कि नहीं नहीं प्लीज प्रामिस कर नियुकि बताऊंगी कितनी फ्रेंड से होंगे तुम क्या बाते करें नहीं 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 कैसी कोई फ्रेंड नहीं है कि राचा होगी तो वो तुम्हें बताएगा वड़ा कि वह बहुत को आई ओप यह इसे लोगों से बातचीत खुलके नहीं करते हैं कर तो लिकी को बनाई किर्छाक्त उ तो मिली तो तुम से बात करने लग्या वो तो कॉईट है तो यह थे नहीं नहीं वह तो वह कहए बात करनी तो नाहीं को मुझस हूं यह था बृष्ट वाですか तो आटोग्राफ के लिए पैन ही नहीं था हमारे पास में तो फिर मुझे डानी कैसी नहीं बोला है कि वो नेक्स्ट वीक मुझसे वहीं पर मिलेगा और वो मुझे ऑटोग्राफ देगा हमारे चोटे भाई के लिए तो हम मेरी और उसकी डेट फेक्स जाए अगले हफते में इससे मिलने जाओंगी तो प्लीज में बापा कोई बात मत बताइए मैं जरूर जाओंगी तो अब यह चारिए कि इसका भाई इसकी इस बात पर भरोसा कर लेकी अगले हफती जाएगी डरें कैसी से मिलने बट इसका भाई अब इसकोई रिप्लाइए नहीं करता है वो अप अपनी वीकली पिल्ग्रमेज पर मतलब क्या हुआ इसका हर अफ्ते जाते ही जाते हैं फुटबॉल मैच देखने के लिए अब यही वो एक चंद सेनारियो होता है चंद मिनट होते हैं जब यह देखती है डैनी कैसी को इसका जो भाई है पीछे वाले स्टैंस पर आगे बै जाती है सब डैनी कैसी को बहुत प्रेस करते हैं और वापस यह लोग घर आते हैं जब यह मैच देखके घर आ रहे हुते हैं तो इसके पापा तो ना सेलीबरेट करने के लिए पम में रुख जाते है चोटा भाई और यह घर आते है ठीक है अब अगले दिन क्या होता है इस रवीड करती है तो जोटे है तेरे भाई ने मेरे भाई को पता ह्याएं कि इनके भाई वी दोस्त वह क्योंवे क्योंश तो यार यार ऐसी कुई बातनी रहीं है प्लीज तो ऊसी को बताई हो मत कुद यार मेरे तेरी बेस रहनु मेरे तुम भरोसा कर मुझे बता क्या हुआ था मैं तुझे पक्का प्रॉमिस कर यू कैसे मेरी कहा मिली यह बता तो आप जैंजी के इस बार पर थोड़ा रिलीफ लगता है कि अच्छा ठीक है इसको इतना ही पता है कि मैं मेरी नेक्स देट वाली बात तो जैंजी को मेरे भाई ने नहीं बताई है तो वो दोताती है उसको कुछनी में रोईजि की विंडों पे थी वहां बें मुझे जाने कैसी मिले और वे से हाइ है लोग हुई एमारे जैंजी बहुत खुश हो जाती है तो जैंजी भलोसा कर चुकी है उसके वार्ट पर दिन हो शाम चड़ जाती है अब ये माड़म क्या करती है अब इसके दिवांग में इमाजनेशन वर्ड में उस पार्क योस बेंच पर बैट जाते है नो शी इस लिविंग हर फैंटसी इमाजिनेशन को वो लिफ कर रही है वो सोच रही है कि हरे वहाँ पर पेड़ है उसके पत्ते हिले पीछे से कोई निकल के आया ओधा और इमाजिन कर रही है डैनी कैसी को चल के आता वा डैनी कैसी मेरे पर बराबर में आगे बैटा हमने कुछ बात ने करी और फिर रियालिटी में आ जाती है कि यार यह तो समय गलत सूच रही हूं डैनी कैसी तो कोई है नी मेरा दोस्त रैनी कैसी तो कभी मिलने आये गाई नी और इसे वानी बुरा लगता है अपने अपने भाई को क्या बोल आगे अपने जारी होती है जब यह घर आरी है वापस उस बेंच पर उटके पार्क में से तो रास्ते में फिर से अर्केड आजाता है और वहां पर यह फिर अपनी उस इमाजनेशन को लिफ करती है क्या वह वह वहा वह दिन था बढ़िया डैनी कैसी मुझे मिला था यहां जानवेर होता है, उसके बहुत सो नराखी होती है और कैसी उसने मुझे बोला वा कि जो है, yes I am Danny Casey फिर मैंने autograph मांगा तो उसके पेन नहीं और उसने मुझे का कि वो मुझे next day कभी मिलकर autograph जरूर देगा अब पूरे उस time को imagine कर रही होती है तो यह है हमारी Sophie की imagination और इस imagination में यह बंद हो चुकी है सिर्फ और सिर्फ reality में यह मिलती कभ है हमारे डाइने कैसी से जब वो होता है वहाँ पे football वाले match वाले, ground पे और वो माल रहो होता है goals पे goal, सिर्फ और सिर्फ यह तब मिलती है तो at the end यहाँ पे studio खतम हो जाती है imagination world से शुरू हो के हमारी Sophie के imagination पर इंड हो जाती है अब सबसे गलती जो Sophie कर रही है अपनी लाइफ में क्या कर रही है देखो ड्रीम्स तो है इसके बुटीक खोल लूगी, fashion designer बनूगी वो सब करने के जगा वो एक ऐसी imagination कर रही है जिसका उसको life में कोई फायदा नहीं होने का तो इस chapter की theme चलती है hero worship पे कि कई बार हम celebrities को influencer को बहुत जादा जो है इस तरीके से को teenager age बेचाब होते है तो बहुत जादा imagine करने लगते है तो इसका कही न कई बच्चों की life पे गलत effect पड़ता है in fact उनको क्या करना से dreams रखो, हाँ, boutique खोलना बहुत बढ़िया dream थी actress बनना बहुत बढ़िया dream थी और वो dream रखने के बाद उसके लिए मेहनत करो तो this is the lesson of the chapter जो Sophie के थूँ हमें दिया गया है आपको भी लगना क्या पागले सुचती रहती है बढ़ कहीना कई ये काम हम लोग भी करते है तो जो भी dream है उसके लिए मेहनत करो और उसको अच्छी करो तो with this ये chapter complete होता है और पूरी flamingo book भी complete होता है ऐसी आपको जित्रे भी chapters है पढ़ा दिये है description box में link given है i tab में link given है जाके पढ़ो और question answers भी देख लेना और कोई queries दो पूछ लेना तो मैं चलती हूँ बाबाई ची कराएं बेस्टो